मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, ज़िंदगी का हर लम्हा इम्तिहान होता है, डरने वालों को कुछ नहीं मिलता ज़िंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। JAI MATA DI DOSTON, आप सभी का स्वागत है Chiranjeevi Classes पर। I hope आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं और आप जो अपना ये बैच चल रहा है इसको एंजॉय कर रहे हैं, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है। ठीक है, अपन SSC CGL CPO के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, और इसमें अपन 6000 से ज़्यादा क्वेश्चंस करने वाले हैं। परसेंटेज के मैंने दो पार्ट पढ़ा है, परसेंटेज निचोड़ जो अपना फर्स्ट पार्ट था, सेकंड पार्ट पढ़ा है कल मैंने आपको, ठीक है, दोनों पार्ट पढ़ा है, उसमें मैंने कोशिश करी पूरा परसेंटेज कवर हो जाए, लेकिन कुछ टाइप बच गए अपने, ठीक है। जैसे आज अपन क्या पढ़ने जा रहे हैं, जाला पेन ले लूँ, वाइट ही ले लेते हैं, चलो। आज अपन क्या पढ़ने जा रहे हैं, परसेंटेज का पार्ट थर्ड पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। कुछ मेरे को पता है कि कुछ कॉन्सेप्ट जो हैं वो बच गए, जैसे एक इनकम बेस्ड पैटर्न होता है आपका, ठीक है, इनकम बेस्ड पैटर्न ये बच गया है आपका, ठीक है। आपका वेन डायग्राम वाला जो वेन डायग्राम वाला जो कॉन्सेप्ट है वो बच गया है आपका, ठीक है। आपका जो कमीशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, कमीशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ये भी बच गया है आपका, ठीक है। और क्या बच गया आपका, रिवेन्यू वाले जो भी दो चार पाँच जो टाइप रह गए, ठीक है। अब वो चीज़ें मैं पता है कैसे कराऊंगा, जब आपका क्वेश्चन आएगा तो उनके साथ करवा दूंगा आपको, ठीक है। समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी है ये चीज़ें, आपको वहीं समझ में आ जाएगी। जैसे आज जो आपने क्वेश्चन है उसमें इनकम बेस्ड वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आपको क्या मिलेगा, price into consumption is equals to expenditure, इस पैटर्न पे बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आपके 2019 में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें, और 2000 CGL में, दो हज़ार, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी में SSC CGL के prelims में, ठीक है, SSC CGL के prelims में price into consumption is equals to expenditure, इस टाइप से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। आज आप उनको देखने जाओगे, ठीक है, और समझने की कोशिश करना। आज जो अपन करने जा रहे हैं, ठीक है, वो क्वेश्चंस करने जा रहे हैं 2019 और 2020 में जो भी CGL में क्वेश्चंस आए हैं, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको अपन करने जा रहे हैं। लमसम 27 क्वेश्चन है ये, 27 क्वेश्चन आज अपन करेंगे CGL 2019 और 2020 में आए हुए, ठीक है। परसेंटेज में जो 27 ही क्वेश्चन है ये आए हुए, बहुत सारे रिपीटेड क्वेश्चंस थे उनको मैंने छोड़ दिया है, ठीक है। बहुत ईजी था, टेंशन मतलब वो बहुत ज़्यादा ईजी थे इसलिए मैंने वो छोड़े, आप कर लोगे उनको भी आराम से, ठीक है, जब देखोगे। ये जो 27 क्वेश्चन है इनमें भी बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड है, लेकिन थोड़े से अच्छे हैं, ठीक है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चंस लिए और ये बेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है।
तो अपन आज ये पढ़ने जा रहे हैं, प्लस मैं इनका जो भी कॉन्सेप्ट लगेगा क्वेश्चन का वो सब आपको क्वेश्चन के साथ ही समझा दूंगा, तो टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। तो आज अपन अपना लेक्चर चालू करते हैं। लेक्चर चालू करने से पहले मैं आप सभी को एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, आपको सब कुछ मिलेगा फ्री में, पीपीटी मिल रही है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, ठीक है। पीपीटी मिलेगी, लाइन्स एंड एंगल कंप्लीट हुआ है। कल एक आ, मेरे स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि भैया ज्योमेट्री कंप्लीट हो गया। ज्योमेट्री कंप्लीट नहीं हुआ है यार, ज्योमेट्री बहुत बड़ा टॉपिक है। अगर मैं ज्योमेट्री की डेली दो घंटे की क्लास लूँगा ना, टू आवर्स की क्लास लूँगा ज्योमेट्री की, तो भी मेरे को कम से कम पंद्रह दिन तो लग जाएंगे ज्योमेट्री ज्योमेट्री कंप्लीट कराने में। इसके कम से कम अपन पाँच सौ क्वेश्चन करेंगे ज्योमेट्री के, कम से कम पाँच सौ क्वेश्चन, ठीक है। प्लस इसकी थ्योरी पढ़ेंगे अपन, ठीक है। थ्योरी थ्योरी तो मैं क्या करूँगा, थ्योरी को तो निचोड़ में पढ़ा दूंगा। कैसे पढ़ा दूंगा, निचोड़, जिस तरीके से परसेंटेज का निचोड़ पढ़ा है उसी तरीके से मैं पढ़ाऊंगा थ्योरी को भी, ठीक है। थ्योरी पूरी दो तीन चार लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे, मतलब आपकी छः से सात आठ घंटे की क्लास होगी थ्योरी की, ठीक है, ज्योमेट्री की। पहले अपन ट्राइंगल्स पढ़ेंगे तो ट्राइंगल के पूरे क्वेश्चन कर लेंगे, फिर रोम्बस जो भी आपके क्वाड्रिलेटरल्स वगैरह जो है उसको पढ़ेंगे, फिर उसके क्वेश्चन कर लेंगे, फिर जो सर्किल है सर्किल के क्वेश्चन कर लेंगे। इस तरीके से ज्योमेट्री करेंगे और ज्योमेट्री बहुत जल्दी करेंगे, टेंशन मत लो। इसके बाद अपन ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगे परसेंटेज के बाद, या फिर रेशो पढ़ेंगे। कोशिश करूँगा पहले रेशो पढ़ा दूँ, ठीक है, थोड़ा बहुत आपको बेस करवा दूँ आपका maths का परसेंटेज रेशो, फिर ट्रिग्नोमेट्री, फिर एल्जेब्रा, फिर ज्योमेट्री, ये सब पढ़ने वाले हैं अपन। बहुत प्यारी तरीके से पढ़ेंगे, आपको बहुत मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज के बहुत प्यारी चीज़ें सीखने को मिलेगी आपको, ठीक है। आज जो अपन पढ़ने जा रहे हैं, पहले कॉन्सेप्ट है, समझ लो, बहुत प्यारा इजी सा कॉन्सेप्ट है, उसको समझ लो। Income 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 based pattern पढ़ने जा रहे हैं अपन। क्या? इनकम बेस्ड पैटर्न, ठीक है मेरे भाई, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना मेरे भाई। इनकम इज इक्वल्स टू क्या होती है आप ये बताओ, इनकम इज इक्वल्स टू क्या होती है मेरे भाई आप ये बताओ। आप बोलोगे इनकम इज इक्वल्स टू होती है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। क्या होती है आपकी income is equals to expenditure plus saving. Suppose करो अगर मेरी इनकम सौ रुपये है और मैं अगर पचासी रुपये खर्च कर रहा हूँ, तो आप बोलोगे कि आप पंद्रह रुपये बचा रहे हो। इतनी सी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ मेरी इनकम दो सौ रुपये है और मेरी सेविंग जो है वो पच्चीस रुपये है, तो आप क्या बोलोगे मेरे भाई कि 200 में से 25 माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा आपका 175, वो क्या हो जाएगा आपका एक्सपेंडिचर हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अगर मैं बोलता हूँ आपकी इनकम कितनी है, तीन सौ रुपये है और मैं आपको बोलता हूँ आपकी सेविंग कितनी है, 280 है, तो आप बोलोगे 300 में से 280 माइनस कर दूंगा तो मेरी यहाँ पे कितनी आ जाएगी सेविंग, कितनी आ जाएगी, 20 रुपये आ जाएगी। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? मतलब मैं कहना ये चाहता हूँ आपको यहाँ पे जो याद रखना है कॉन्सेप्ट वो ये है, बहुत प्यारा सा और बहुत ईजी सा, ठीक है। आपको याद क्या रखना है मेरे भाई कि इनकम is equals to होता है आपका, क्या होता है, इनकम is equals to होता है आपका एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ये होता है, ठीक है। अगर आपको सेविंग निकालनी है तो आप क्या करोगे, क्या करोगे मेरे भाई, आप इनकम में से माइनस कर दोगे एक्सपेंडिचर, ठीक है मेरे भाई। अगर आपको एक्सपेंडिचर निकालना है तो आप क्या करोगे, इनकम में से सेविंग को माइनस कर दोगे। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, बस ये नॉर्मल सी चीज़ थी, ठीक है। बाकी कल मैंने आपको रेशियो मेथड बताया था, अगर वो आपको समझ में आ गया होगा और कल की क्लास अगर आपको समझ में आ गई होगी तो आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा, ठीक है। मैंने कल आपको एक बहुत प्यारी चीज़ समझाई थी कि ओके, एक सेकेंड रुकना मेरे भाई। कल मैंने आपको बहुत प्यारी चीज़ समझाई थी, बहुत ज़्यादा प्यारी, ठीक है। एक बार ब्लैंक पेज ले लूँ फिर दोबारा उस चीज़ पे बात करते हैं। देखो कल मैंने आपको क्या बताया था कि अगर कोई वैल्यू आपकी सोलह सही दो बटा तीन परसेंट बढ़ती है, क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, आपकी कोई value sixteen two by three percent क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। इस sixteen two by three percent का मतलब कितना हो गया आपका, वन बाय सिक्स। मतलब कोई वैल्यू आपकी इनिशियली कितनी थी मेरे भाई, छः थी। कितनी थी इनिशियली आपकी वैल्यू, छः थी। आपको नहीं पता ना वैल्यू कितनी थी तो आप क्या मानते हो, इनिशियली क्या मानते हो, छः। फिर इस छः का सोलह सही दो बटा तीन देखोगे तो आपका कितना आएगा, एक आएगा। कितना आएगा, ये ऊपर वाली वैल्यू आ जाएगी एक। और इस वैल्यू को मैंने क्या बताया था, ये आपकी इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड वैल्यू होती है। क्या होती है, इंक्रीज और डिक्रीज्ड वैल्यू होती है। मतलब कोई वैल्यू क्या हुई, सोलह सही दो बटा तीन बढ़ी, इसका मतलब क्या हुआ, इनिशियली कोई वैल्यू कितनी थी आपकी, छः थी, छः से बढ़ करके फाइनली मतलब छः में कितना बढ़ी, सोलह सही छः का कितना बढ़ी, सोलह से दो बटा तीन परसेंट बढ़ी, मतलब छः में कितना बढ़ी, ये एक बढ़ी, तो आपकी फाइनली वैल्यू कितनी हो गई, छः से कितना हो गई मेरे भाई आपकी, सात हो गई। इतनी चीज़ समझ में आई थी नहीं आई थी कल, ये बताओ। ये रेशो मेथड था, कल मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से समझाया था, ठीक है, और मैंने आपको बताया भी था कि आपको ये चीज़ें यूज़ लेनी है। आज आपको बहुत कुछ सिखाऊंगा। दूसरी चीज़ मैंने आपको एक और ये भी सिखा रखी है, पेन चेंज कर लेता हूँ एक बार, कि आपकी price into consumption is equals to क्या होता है मेरे दोस्त, आपका एक्सपेंडिचर होता है। ये चीज़ मैंने आपको सिखा रखी है, सिखा रखी है कि नहीं सिखा रखी है? आप बोलोगे बिल्कुल सिखा रखी है। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना, कुछ भी दिक्कत नहीं है इस क्वेश्चन में, बहुत ईजी चीज़ है ये, ठीक है। अगर आप, मैंने क्या सिखाया आपको, price into consumption is equals to expenditure. अगर ये कांस्टेंट रहता है, मैंने आपको फर्स्ट क्लास में ये सिखाया था कि अगर ये कांस्टेंट रहता है यहाँ पे भी यहाँ पे भी, तो ये जो प्राइस का रेशो है, अगर ए इज टू बी है तो कंजम्पशन का रेशो इसका जस्ट रेसिप्रोकल हो जाता है। ये मैंने आपको सिखाया था, नहीं सिखाया था? आप देख सकते हो कि एक्सपेंडिचर यहाँ से भी कितना आया, ए भी आया, और यहाँ से भी कितना आया, ए भी आया। मतलब मैंने एक्सपेंडिचर को कांस्टेंट रखा था। तो मतलब क्या हुआ आपका कि जो प्राइस का रेशो था, प्राइस का रेशो कितना था, ए से बी था, तो आपका जो एक्सपेंडिचर सॉरी आपका जो कंजम्पशन था उसका रेशो कितना हो गया, बी इज टू ए हो गया। कितना हो गया, बी से ए हो गया। इतनी चीज़ समझ में आई थी, नहीं आई थी? ठीक है, आज इस पर बहुत ज़्यादा चीज़ अपन पढ़ने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए। एक चीज़ और मेरी बात समझने की कोशिश करना, ठीक है, कभी भी आपको जैसे रेशो गिवन हो, A is to B is equals to कितना है आपका, वन इज टू टू है, बी इज टू थ्री कितना है आपका, थ्री इज टू फोर है, और आपसे पूछा हो कि बताओ A is to B is to C कितना होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है। देखो यहाँ पे ए कितना है, वन है, यहाँ पे ए क्या नहीं है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे भी बी है, लेकिन बी यहाँ पे अलग है और यहाँ पे अलग है, ठीक है। यहाँ पे मेरे को बी को क्या करना पड़ेगा, इक्वल बनाना पड़ेगा, मतलब बी यहाँ पे भी वही हो जो यहाँ पर है, इस तरीके से करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, तो मेरे भाई मैं क्या करूँ कि बी इक्वल हो जाए। आप बोलोगे कि रेशो की एक चीज़ और याद रखना, रेशो में अगर किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करते हैं, एक नंबर को नहीं करते, पूरे रेशो को ही मल्टीप्लाई करते हैं अपन, ये चीज़ हमेशा याद रखना, ठीक है मेरे भाई। तो ये टू है और ये थ्री है, तो टू और थ्री का एलसीएम कितना होगा, आप बोलोगे छः। तो मतलब मेरे को बी को यहाँ पे भी छः बनाना पड़ेगा और यहाँ पे भी छः बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करूँगा, आप बोलोगे टू से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री टू जा कितना होता है, सिक्स होता है, और इसको भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू से, तो ये कितना आ जाएगा आपका, एट आ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे आपको किससे इंटू करना पड़ेगा, थ्री से इंटू करना पड़ेगा, तो ये कितना आ जाएगा सिक्स, और ये कितना आ जाएगा आपका थ्री। अब आप देख सकते हो ए इज टू बी कितना है, इतना है, यहाँ पे बी कितना है, यहाँ पे इतना, तो मतलब बी क्या हो गया आपका, सेम आ चुका है, ठीक है, ए और बी तो अलग है ही। और आपसे पूछा क्या था क्वेश्चन में, A is to B is to C, तो ए कितना है आपका, कितना है आपका तीन, बी कितना है आपका छः, और सी कितना है आपका आठ। तो इस तरीके से रेशो निकाल सकते हो एक आप, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से एक और चीज़ समझने की कोशिश करना, एक तो इस तरीके से निकाल सकते हो, ये आपका फर्स्ट मेथड मेथड हो गया। अब सेकंड मेथड क्या बोलता है आपका, उसको समझना। सेकंड मेथड क्या बोलता है उसको समझना मेरे दोस्त। आपके पास क्या था, ए इज टू बी कितना था, वन इज टू टू. आपके पास क्या था, बी इज टू सी, ये कितना था मेरे दोस्त आपका, थ्री इज टू फोर. तो समझना मेरे भाई, देखो अब बी के नीचे इस बी को लगा दो, ठीक है। आपको चाहिए क्या, देखो इसको एक बार यहाँ से समझना, दोबारा दोबारा समझना एक बार मेरे भाई। आपसे क्या निकलवा रहा है क्वेश्चन में, A is to B is to C निकलवा रहा है। पहले तो ए बी का रेशियो लिख दो, ये ए बी का रेशियो हो गया, ये कितना हो गया, ए से दो हो गया, ठीक है, वन से टू हो गया। फिर बी और सी का रेशियो लिखो तो कैसे लिखो, इसके नीचे लिखो। अब समझ में आया कि नहीं आया, कैसे लिखना है, इस तरीके से लिखना है। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना, अगर समझ लिए तो बहुत ईजीली चीज़ों को कर लोगे। अब क्या करना है, इस वन को इस थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो वन थ्री जा आपका कितना होता है, आप बोलोगे थ्री।
ठीक है, तो ए कितना आ गया आपका थ्री। अब आपको बी निकालना है तो बी के लिए क्या करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो टू थ्री जा आप बोलोगे कितना आएगा सिक्स। फिर आपको क्या करना है, इस टू को इस फोर से मल्टीप्लाई करना है, तो आपका जो सी है मेरे भाई वो कितना आ गया एट। तो एक तरीका ये है और ये तरीका बहुत इजी है, ठीक है। ये तो ए बी सी की आ, आपको यही तीन, तीन ही इस तरीके से रेशो निकालना था, लेकिन अगर आपको रेशो निकालना हो A ratio B ratio C ratio D, अगर इतना निकालना हो या फिर एक और मैं ले लूँ डी रेशो ई, तो आप इस तरीके से बहुत ईजीली और बहुत तेज़ी से अपना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको ये दोनों चीज़ें समझाई, ये इसलिए समझाई क्योंकि आज ये कहीं ना कहीं यूज़ होने वाली है अपने कॉन्सेप्ट में, अपने क्वेश्चंस में। समझ में आया कि नहीं आया? एक चीज़ ध्यान रखना, जो भी पढ़ा रहा हूँ हर चीज़ काम की है, हर चीज़। और देखो यार, आप भले ही कहीं से पढ़ रहे हो, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आप कहीं से भी पढ़ रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन लोगों तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाओ जिनको बहुत नीड है यार, बहुत नीड है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको बहुत नीड है, जो गांव में रहते हैं, ठीक है, उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाओ, ठीक है। कम से कम उनका तो भला हो यार, कोई तो पढ़े। जब मैं इतना पढ़ा रहा हूँ, इतना अच्छा पढ़ा रहा हूँ और इतना कंटेंट दे रहा हूँ वो भी फ्री में, तो उन लोगों तक पहुँचाना ज़रूर बनता है आपका। तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ऐसे लोगों तक ज़रूर ये अपना जो लेक्चर चल रहा है, ठीक है, अपना जो बैच चल रहा है, उसकी डिटेल्स पहुँचाओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ना, देखो आगे बढ़ते हैं। देखो ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, ठीक है, और बहुत इजी क्वेश्चन है, इनकम बेस्ड क्वेश्चंस पे है ये, ठीक है। समझने की कोशिश करना क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्या बोल रहा है। Sudha saves 15% of her income, Sudha अपनी सैलरी का 15% बचाती है। If her expenditure increases by 20% and saving increases by 60% then by what percent has her income increase. Sudha अपनी आय का 15% बचत करती है, यदि उसका व्यय 20% बढ़ जाता है तथा बचत में 60% की वृद्धि होती है, ठीक है, तो उसकी आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, मतलब उसकी इनकम कितनी इंक्रीज हुई, कितनी परसेंट इंक्रीज हुई, ये पूछ रहा है आपसे, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है। अब मेरी बात को ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है। देखो इनकम is equals to क्या होता है आपका, आप बोलोगे इनकम is equals to होता है आपका क्या होता है, इनकम is equals to आपका एक्सपेंडिचर प्लस क्या होता है मेरे दोस्त आपका सेविंग होता है। ये होता है savings. Income is equals to अभी आपको समझाया मैंने बहुत प्यार से, और बहुत इजीली समझाया, आपको समझ में भी आया होगा। इनकम is equals to क्या होता है आपका एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। अगर मैं मानता हूँ उसकी इनकम मेरे को पता ही नहीं कितनी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पता ही नहीं कितनी है, मैं मानता हूँ उसकी इनकम कितनी है, सौ है, ठीक है। अगर उसकी इनकम सौ है मेरे भाई, तो वो क्या कर रही है, अपनी इनकम का पंद्रह परसेंट बचा रही है। सौ में से पंद्रह रुपए वो क्या कर रही है, बचा रही है। सौ का पंद्रह परसेंट कितना होता है, पंद्रह होता है। दो क्लास ले ली होगी तो इतने तो समझ में आई गई होगी, अगर प्रैक्टिस करी होगी तो। सौ रुपये का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा, पंद्रह ही आएगा। फिर आप बोलोगे अगर सौ में से पंद्रह उसकी सेविंग्स है तो आप बोलोगे पिचासी उसकी क्या रही होगी, एक्सपेंडिचर रही होगी। इतनी सी बात समझ में आई कि नहीं? मतलब मेरा इनकम, एक्सपेंडिचर और सेविंग का अगर मैं रेशो देखूं, रेशो देखूं इन तीनों का, तो आप बोलोगे hundred is to eighty five is to और ये कितना है आपका फिफ्टीन, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि उसका एक्सपेंडिचर बीस परसेंट बढ़ गया। ये जो था भाई आपका वो कितना बढ़ गया, बीस परसेंट बढ़ गया। कितना बढ़ गया ये आपका, बीस परसेंट बढ़ गया। और ये वाली चीज़ जो है ना भाई आपकी वो कितना बढ़ गई, सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हो गई। मतलब पिचासी का बीस परसेंट, मतलब पिचासी इंटू वन अपॉन फाइव, मतलब eighty five into one upon five करोगे तो कितना आएगा, सेवनटीन। कितना आएगा, सेवनटीन। मतलब पिचासी का बीस परसेंट निकालोगे तो आपका कितना आएगा, सत्रह। मतलब ये कितनी बढ़ गई आपके एक्सपेंडिचर प्लस सत्रह, सत्रह रुपये बढ़ गई, ठीक है। पंद्रह का क्या निकालोगे आप, साठ परसेंट निकालोगे। पंद्रह का साठ परसेंट होता है कितना हो गया, नब्बे, नौ सौ, नौ सौ का मतलब ये कितना हो गया आपका नौ। इन सेविंग कितनी बढ़ गई आपकी, नौ रुपये बढ़ गई, ठीक है। बहुत से बच्चों को ये चीज़ समझ में नहीं आई क्योंकि मैंने डायरेक्ट इस तरीके से कर दिया, ठीक है। देखो समझ लेना, एटी फाइव का कितना निकालना है आपको, बीस परसेंट। बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है कितनी, एक बटा पाँच। इस पाँच से इसको काटोगे तो कितना आएगा मेरे दोस्त आपका सत्रह। कितना आएगा मेरे दोस्त, सत्रह। मतलब आपकी एक्सपेंडिचर पहले कितना था, सत्रह था, उस सत्रह पे बीस परसेंट का इंक्रीज हुआ। बीस परसेंट कितना है, पिचासी का सत्रह, मतलब सत्रह पे कितना इंक्रीज करना पड़ेगा आपको, पिचासी पे कितना इंक्रीज करना पड़ेगा आपको, सत्रह रुपये, ठीक है। इसी तरीके से आपकी क्या है सेविंग, सेविंग कितनी थी, पंद्रह रुपये। इस पंद्रह का, ठीक है, समझना, इस पंद्रह का आपको क्या निकालना है, साठ परसेंट निकालना है। क्या निकालना है, साठ परसेंट। और पंद्रह का साठ, साठ परसेंट का मतलब ये भी होता है तीन अपॉन पाँच। इस तरीके से भी निकाल सकते हो, इस तरीके से भी निकाल सकते हो। यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कट गया और ये क्या आएगा, पंद्रह की नब्बे अपॉन कितना आएगा, दस, एक जीरो से एक जीरो कट गया तो कितना है आपका नौ। मतलब आपकी सेविंग कितनी थी पहले, पंद्रह थी, या पंद्रह में साठ परसेंट बढ़ गई तो मतलब कितना बढ़ा, नौ रुपये बढ़ गई। आपको क्या करना है, नीचे जो लिखना है ना, ये जो चीज़ लिख रहा हूँ मैं, ये आपको क्या लिखना है, बढ़ती हुई चीज़ लिखना है। यहाँ पे सिर्फ ये लिखना है कि कितना बढ़ रही है, सत्रह रुपये बढ़ रही है, यहाँ पे कितना बढ़ रही है, उन्नीस रुपये बढ़ रही है। तो आप बताओ कि इनकम कितना बढ़ रही होगी, आप ये बताओ। एक्सपेंडिचर उसका सत्रह रुपये बढ़ा, सेविंग उसकी नौ रुपये बढ़ गई, तो इनकम कितनी बढ़ गई होगी? आप बोलोगे इनकम is equals to होता है आपका क्या होता है, इनकम is equals to क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा, सत्रह रुपये बढ़ा, सेविंग कितनी बढ़ी, नौ रुपये बढ़ी, तो नौ प्लस सत्रह कितना होता है आपका मेरे भाई, छब्बीस रुपये। कितना हो गया, छब्बीस रुपये। तो इनकम कितनी बढ़ी आपकी, छब्बीस रुपये बढ़ी। इनकम कितनी बढ़ी आपकी, छब्बीस रुपये। मतलब आपकी सैलरी थी कितनी, सौ, सौ पे कितने का इंक्रीज हुआ, छब्बीस का। आपसे ये तो पूछा रहा है कितने परसेंट बढ़ी, सौ पे कितने का इंक्रीज हुआ, छब्बीस का। मतलब आपकी इनकम कितनी बढ़ी, छब्बीस परसेंट बढ़ी। कितनी बढ़ी, छब्बीस परसेंट बढ़ी। मतलब समझ में आया कि नहीं आया, देखो समझना। आपकी सैलरी थी सौ, ठीक है, अब कितनी हो गई आपकी सैलरी? सौ प्लस छब्बीस, मतलब आपकी सैलरी कितनी थी? सौ, सौ से कितनी हो गई आपकी? एक सौ छब्बीस, मतलब आपकी सैलरी बढ़ी कितनी? छब्बीस, कितने पे बढ़ी? सौ पे बढ़ी, इंटू हंड्रेड करोगे परसेंटेज निकालने के लिए, इससे ये कट गया, तो आपका कितने परसेंट बढ़ी सैलरी? छब्बीस परसेंट बढ़ी। नहीं समझ में आया क्या? बहुत ईजी क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन था। I hope आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी एक और पढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन समझेंगे। पहले सैलरी इनकम वाले कराता हूँ जरा। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Surabhi spend 75% of her income, if her income increases by 20% then saving decreases by 1%, then the percentage increase in her expenditure. अब की बात क्या पूछ रहा है, एक्सपेंडिचर में कितना इंक्रीज हुआ। ठीक है मेरे भाई, समझने की कोशिश करना। इनकम is equals to कितना होता है, आप बोलोगे इनकम is equals to होता है आपका एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। क्या होता है? एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स, ये होता है मेरे भाई। इसमें कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, आप बोलोगे बिल्कुल नहीं है, इतनी चीज़ सबको समझ में आती है। अब क्या बोल रहा है वो, Surabhi spend 75% of her income. अगर मैं इनकम को कितना मानता हूँ मेरे भाई, 100 मानता हूँ, 100 में से 75 रुपये वो क्या कर रही है, खर्च कर रही है, तो आप बोलोगे कि कितना बचा रही है वो, 25 रुपये आपका क्या कर रही है, बचा रही है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? अगर 100 रुपये आपकी इनकम है, 100 में से 75 रुपये वो खर्च कर रही है, 100 का 75% कितना होता है, 75 होता है, 75 रुपये वो खर्च कर रही है, तो सेविंग कितनी बचती है उसके पास, 25 रुपये। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, फिर क्या बोल रहा है, if her income increases by 20%, 100 का 20% बढ़ाओगे, मतलब 100 का क्या बोल रहा है, 20% उसकी इनकम राइज हुई, मतलब 100 का 20% बढ़ाओगे मेरे भाई तो कितना बढ़ेगा, आप बोलोगे 20 रुपया बढ़ेगा। ठीक है, मतलब इनकम कितनी हो जाएगी, अभी 100 है तो कितनी हो जाएगी, 120 हो जाएगी। मैंने क्या बोला आपको, हमेशा वो चीज़ लिखो यहाँ पर जो बढ़ रही है, मतलब आपको कितना लिखना है यहाँ पे, 20 लिखना है, 100 का 20% कितना होता है, 20 रुपया उसकी इनकम बढ़ गई है। अब मेरे भाई आगे बढ़ते हैं अपन, अब समझना अब क्या बोल रहा है फिर वो, and saving decreases by 1%, जो जो सेविंग है ये आपकी क्या हुई, डिक्रीज हो गई 1% से। अब क्या होगा, बहुत सारे अक्लमंद आएंगे और वो 25 का 1% निकालने लग जाएंगे। 25 का 1% निकालना है आपको, है ये भी निकालना है आपको, अब ये भी सीखना है। अब बच्चों को क्या आता है, ये चीज़ भी नहीं आती ना, तो वो बोलते हैं बेसिक से पढ़ाओ। देखो 25 का 1%, मैंने बहुत सारे देखे, जब मैं, मैं भी पढ़ाई करता था ना, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होते थे जिनको ये समझ में आता था कि 25 का 1% कितना हुआ। ये क्यों नहीं आता, पता है क्यों नहीं आता? क्योंकि जब मैंने दो क्लासें कल कराई थी ना, वो आपने ढंग से नहीं पढ़ी होगी। अगर आपने वो ढंग से पढ़ी है, उनके नोट्स बनाए, उनकी प्रैक्टिस करी है खुद से, ठीक है, जो क्वेश्चन दिए हैं वो करें, और आपने उनको दोबारा से समझने की कोशिश करी होगी, तो 100% है कि आपको पेन चलाना पड़ेगा। यहाँ पे 25 का 1% का मतलब होता है एक अपॉन सौ, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ये, यहाँ पे कितना आ जाएगा ये मेरे भाई, एक सेकेंड रुको, यहाँ पे कितना आ जाएगा, zero point two five, zero point two five आ गया। कितना आ गया मेरे भाई, जीरो पॉइंट टू फाइव आ गया। कितना आ गया मेरे भाई, जीरो पॉइंट टू फाइव। तो मतलब उसकी सेविंग्स में से एक परसेंट उसने क्या करा, डिक्रीज करा, तो यहाँ पे उसकी जो सेविंग जो रह गई होगी, आप बोलोगे कितनी, मतलब कितनी रह गई होगी, वैसे तो यहाँ पे रह गई होगी twenty four point seven five, लेकिन आपको यहाँ पर ये नहीं लिखना है। मैंने आपको ये चीज़ सिखाई है, आपको मैं बहुत प्यारा मेथड समझा रहा हूँ। यहाँ पे आपको डायरेक्ट क्या लिखना है, जितनी उसकी सेविंग डिक्रीज हुई है, उसकी सेविंग कितनी डिक्रीज हुई, पच्चीस का एक परसेंट, तो पच्चीस का एक परसेंट यहाँ पे आपको लिखना है, तो वो कितना आएगा यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा, और किसके साइन के साथ आएगा, माइनस के साइन के साथ आएगा। अब वो पूछ रहा है कि एक्सपेंडिचर में क्या इंक्रीज हुआ है। भाई इनकम is equals to क्या होता है, ये आपका एक्सपेंडिचर, एक बार के लिए मैं ऐसे लिखता हूँ, आप बोलोगे इनकम is equals to होता है आपका एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। इधर ये जो है माइनस का है, इधर आके प्लस का हो जाएगा, तो आपका एक्सपेंडिचर कितना आ जाएगा, आप बोलोगे एक्सपेंडिचर आ गया मेरा बीस पॉइंट दो पाँच, मतलब जो मेरा यहाँ पे एक्सपेंडिचर होना चाहिए था जो इंक्रीज होकर के वो कितना हुआ है, बीस पॉइंट दो पाँच जो है मेरा एक्सपेंडिचर इंक्रीज हुआ है। मतलब पिचहत्तर पे मेरा एक्सपेंडिचर कितना बढ़ेगा, बीस पॉइंट दो पाँच रुपये बढ़ेगा। मतलब आपसे क्या पूछा है, एक्सपेंडिचर परसेंटेज पूछा है कितना इंक्रीज हो रहा है, तो कितना इंक्रीज हो रहा है, आप बोलोगे बीस पॉइंट दो पाँच जो है मेरा एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है, और कितने पे हो रहा है, तो आप बोलोगे कितने पे हो रहा है, पिचहत्तर पे हो रहा है, इंटू सौ करोगे परसेंटेज निकालने के लिए। अब यहाँ पे ये पॉइंट है, इससे ये दो जीरो कट जाएंगे और इस पिचहत्तर से इसको काटोगे, काटोगे पच्चीस से इसको काटो तो कितना आएगा आपका ये एट, और ये कितना आ गया वन, और इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा तीन, इससे इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा सत्ताईस। तो जो आपकी एक्सपेंडिचर परसेंटेज आई मेरे भाई वो कितनी आई है, सत्ताईस परसेंट। मतलब जो आपका एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है मेरे भाई वो कितना बढ़ रहा है आपका सत्ताईस परसेंट। जो एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है वो कितना बढ़ रहा है आपका सत्ताईस परसेंट। यही था क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन है बहुत प्यारा सा, वो देख लेते हैं कहाँ है, ठीक है, ओके ओके, एक बार वाला क्वेश्चन भी देख लो। ये क्या बोल रहा है समझना, ठीक है। ए की आय बी की आय से चालीस परसेंट अधिक है, ठीक है मेरे भाई, ये आपका ए हो गया भाई मेरा, ये आपका बी हो गया भाई मेरा, ठीक है। ए की आय बी की आय से चालीस परसेंट अधिक है। पहले तो ये बताओ भाई चालीस परसेंट अधिक का मतलब कितना हुआ, आप बोलोगे चालीस परसेंट का मतलब होता है मेरे भाई दो अपॉन पाँच होता है। कितना होता है, दो अपॉन पाँच। अब मेरे को यही नहीं पता कि ए कितना है बी कितना है। अब यहाँ पे ये जो लॉजिक बता रहा हूँ, जो चीज़ बता रहा हूँ, समझने की कोशिश करना। ए की आय बी की आय से कितना अधिक है, चालीस परसेंट अधिक है, मतलब अधिक कौन है आपका, ए अधिक है। तो जो कम कौन है आपका, बी है। बी को क्या मानोगे आप, ये मानोगे। बी को क्या मानोगे आप, पाँच मानोगे, ठीक है। अब इस पाँच का चालीस परसेंट निकालोगे तो वो कितना आएगा आपका, ये दो ही आएगा। तो इस पाँच से दो अधिक आपका क्या है, ए है। मतलब अगर आपका ए कितना, बी कितना है, पाँच है, तो इससे चालीस परसेंट अधिक मतलब दो अधिक आपका क्या है, ए है, ठीक है। इसको दो तरीके से कराऊंगा, डेविएशन मेथड से कराऊंगा, ठीक है, और एक बेसिक मेथड से कराऊंगा, दोनों मेथड से कराऊंगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो आपका ए कितना हो गया, सात हो गया, बी कितना हो गया आपका, पाँच हो गया। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? ये क्या हो गया, इनकी इनकम का रेशो हो गया। ये क्या हो गया मेरे भाई, इनकी इनकम का रेशो हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ए की आय 25% बढ़ गई। ए की आय कितनी बढ़ रही है, इनकम, इनकम ही कितनी राइज हो रही है इनकी, 25% बढ़ रही है। कितनी बढ़ रही है, 25% बढ़ रही है। और जो मेरा बी भाई है उसकी कितनी बढ़ रही है, आप बोलोगे 40% बढ़ रही है। तो ये पूछ रहा है कि इन दोनों की आय, इन दोनों को मिलाएं तो इन दोनों की इनकम कितनी बढ़ी, कितनी बढ़ रही है, ओवरऑल कितनी बढ़ रही है, ठीक है, ये पूछना चाह रहा है यहाँ पे। कल डेविएशन मेथड समझाया था मैंने आपको, उसी पर समझाऊंगा। डेविएशन मेथड आपसे क्या पूछ रहा है, ओवरऑल कितना इंक्रीज हुआ परसेंटेज दोनों की अगर देखूं इनकम में तो कितना इंक्रीज हुआ ओवरऑल, ठीक है। मैं एक बार के लिए मान लेता हूँ 25 और 40 के बीच में आपका आंसर रहने वाला है, ठीक है। और आप ऑप्शन भी देख सकते हो, इन्हीं में से दे रखा है, 25 और 40 के बीच में ही है इसका आंसर, ठीक है। अब समझना, मैंने मान लिया एक बार के लिए कि 30% दोनों की इनकम अगर बढ़ती, ठीक है, इधर भी 30 बढ़े इधर भी 30 बढ़े, तो क्या होता। अब क्या करना होता है आपको डेविएशन में, इस 30 से इस 25 को और इस 30 से इस 40 को कंपेयर करना होता है। एवरेज से कंपेरिजन, मैंने क्या माना है इसको एक तरीके से एवरेज मान लिया। एवरेज से कंपैरिजन ही क्या होता है आपका डेविएशन होता है। मैं एक बार के लिए अगर ये मानता हूँ कि 30% ही दोनों की इनकम बढ़ती है ना, तो समझने की कोशिश करना आप। अब क्या करोगे, इस 30 से इस 25 को कंपेयर करोगे तो आप बोलोगे यहाँ पे कितने परसेंट कम है, ये 5% कम है, और कितने पे कम है, 7 पे कम है। तो डेविएशन कितने का आया, सात इंटू पाँच मतलब माइनस पैंतीस परसेंट का आया। कितने का आया, माइनस पैंतीस परसेंट का आया। फिर जब इस 30 से इस 40 को कंपेयर करूंगा तो यहाँ पे कितना पाओगे आप, प्लस टेन ये ज़्यादा है, और कितने पे है, इस 5 पे ज़्यादा है। तो मतलब क्या हुआ, पाँच इंटू पचास मतलब पाँच इंटू दस कितना आ जाएगा आपका, प्लस का पचास परसेंट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, प्लस का पचास परसेंट आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई, ठीक है। यहाँ पे बीच में प्लस चलता है, जो भी इन दोनों का साइन आएगा फिर वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अब नीचे क्या आता है, आपको मैंने बताया था ये जो इनका यूनिट, जो आपका ये रेशियो गिवन है इनकम का, वो आता है। तो सात प्लस पाँच कितना हो गया आपका, बारह यूनिट हो गया। कितना हो गया मेरे भाई, बारह यूनिट हो गया। तो आपकी ये जो इन दोनों का डिफरेंस देखोगे तो कितना आएगा, माइनस का पैंतीस प्लस का पचास, तो आप बोलोगे यहाँ पे कितना आएगा मेरे भाई आपका, कितना आएगा ये पंद्रह आएगा, अपॉन कितना है आपका ये बारह है और ये परसेंट चल रहा है, ठीक है। जब इसको इससे काटोगे तो कितना आएगा ये आपका, आप बोलोगे पाँच अपॉन चार आएगा। पाँच अपॉन चार का मतलब कितना होता है आपका, एक पॉइंट दो पाँच, कितना होता है एक पॉइंट दो पाँच, और यहाँ पे कितना चल रहा है ये तीस परसेंट है ना, प्लस, तो आपका ओवरऑल कितना आ गया तीस ये रहा और एक पॉइंट दो पाँच ये रहा, तो ओवरऑल कितना आ गया मेरे भाई आपका, ये कितना आया thirty one point two five percent आपका क्या हुआ है, दोनों की जो इनकम है ओवरऑल इंक्रीज हुई है। और यही क्या है इसका आंसर है। और ये इसको डेविएशन मेथड से मैंने बहुत इजीली और बहुत जल्दी कर दिया है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स में उतार सकते हैं, नहीं समझ में आता तो वापस से रिपीट करके देख सकते हैं। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये, एक बार दोबारा इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना, ठीक है।
जो, जो कि मैं आपको बिल्कुल बेसिक मेथड से समझाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट होगी बेसिक मेथड भी समझना। क्या बोल रहा है वो आपका कि इनकम आपकी ये रहा ए है, ये आपका बंदा बी है, ठीक है, इनकी इनकम आपका वो बंदा बोल रहा है कि जो ए है ना वो उसकी इनकम बी से 40% ज़्यादा है। अगर मैं बी को च-, कितना मानूं, 100 मानूं, तो आप बोलोगे ए कितना हो गया मेरा 140 हो गया, हो गया क्या नहीं हो गया। और इनको मैं सिंपलेस्ट फॉर्म में लूँगा तो आप बोलोगे वापस से कितना आ जाएगा, 7 से 5 आ जाएगा। 40% is equals to दो अपॉन पाँच मान करके करो या फिर एक को 100 मान करके दूसरे को इस तरीके से इंक्रीज करके करो, बात एक ही है क्योंकि बाद में रेशो इसी तरीके से आएगा। ठीक है भाई, ये आपका इनकम का रेशो हो गया उन दोनों का। ठीक है, फिर वो बोल रहा है कि ये वाली चीज़ जो है ए जो है 25% इसकी सैलरी बढ़ रही है और जो बी है आपका उसकी कितनी बढ़ रही है, 40% बढ़ रही है। यही बोल रहा है इसकी 25% बढ़ रही है, इसकी कितनी बढ़ रही है, 40% बढ़ रही है। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना, इसके साथ मैं कुछ भी खिलवाड़ करूं लेकिन एक ही नंबर से करना पड़ेगा, सेम ही नंबर से। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसके साथ खिलवाड़ कर रहा हूँ और 100 से इंटू कर रहा हूँ इसको, तो ये कितना हो जाएगा मेरे भाई आपका 700 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा मेरे भाई आपका 500 हो जाएगा। ठीक है, आपकी सैलरी कितनी थी, 700 थी, 700 पे आपका कितने का इंक्रीज हुआ, 25% का इंक्रीज हुआ। 700 का 25% कितना आएगा, मतलब 25 इंटू सात कितना आएगा आपका, आप बोलोगे कितना आएगा 175, कितना आएगा 175, 25 सेवन जाए कितना होता है आपका 175। और 500 का 40% निकालोगे मतलब 5 इंटू चार कितना आएगा 20 और एक जीरो में एक्स्ट्रा, तो ये कितना आएगा आपका 200 रुपये एक्स्ट्रा में आया। मतलब आपका ओवरऑल देखा जाए ए प्लस बी देखा जाए तो आपका कितना आ जाएगा, यहाँ से कितना आ जाएगा 375 रुपीज आ जाएगा। कितना आ जाएगा 375 रुपीज आ गया। और कितने पे बढ़ रहा है ये, इनकी इनकम शुरुआत में कितनी थी, ये कितना है 700, ये कितना है आपका 500, मतलब शुरुआत में इनकम कितनी थी इनकी 1200 थी। आपको क्या निकालना है, ओवरऑल इंक्रीज निकालना है। 375 का इंक्रीज हुआ है, 1200 पे इंक्रीज हुआ है, तो एक जीरो से ये एक जीरो से ये एक जीरो कट गया। 12 को जब इससे डिवाइड करोगे, 375 को जब 12 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा 36, मतलब 3 आ गया, 15 मतलब 1 आ गया, बचा कितना आपका 3 0, तो कितना आ गया आपका 25, और ये कितना आ गया आपका परसेंट, तो ये कितना आ गया आपका 31.25% आपका क्या आ चुका है, आंसर आ चुका है। ठीक है, ये था क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, देखो समझने की कोशिश करना। ठीक है, अब इस क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्या बोल रहा है, दो मेथड से समझाया मैंने, ठीक है, जो मुझे लगेगा कि यहाँ पे आपको दो मेथड समझाने चाहिए, तीन मेथड समझाना चाहिए, मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा यार, जो भी मैं समझा सकूंगा। ठीक है, बस बने रहना और चैनल को शेयर जरूर करना। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, A is 20% less than B and C is 20% more than D, if D is 25% less than A then which of the following is true. अब देखो ऑप्शन में बी और सी की बात कर रहा है, यहाँ पे बी और सी की बात कर रहा है। ठीक है मेरे भाई, अब समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी, बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगा। ये क्या बोल रहा है आपका, सबसे पहली चीज ए और बी की बात कर रहा है ये, ठीक है। तो ए और बी की बात कर रहा है तो क्या बोल रहा है, A is twenty percent less than B. Twenty percent less than का मतलब क्या होता है, ट्वेंटी परसेंट का मतलब कितना होता है पहले बताओ। ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है एक अपॉन पाँच होता है, कितना होता है, एक अपॉन पाँच। इस पाँच का ट्वेंटी परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा, आप बोलोगे एक ही आएगा। कितना आएगा, एक आएगा। तो क्या बोल रहा है, A is twenty percent less than B. अगर बी मेरा कितना है, पाँच है, इस पाँच का ट्वेंटी परसेंट लेस मतलब ये एक लेस कौन है आपका, एक है, मतलब ए है। तो मतलब अगर आपका बी कितना है, पाँच है, तो आपका ए कितना है आपका भाई चार है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। और दूसरी तरीके से इसको ऐसा भी कर सकते हो, अगर आपका बी कितना है सौ है, इस सौ से बीस परसेंट कम मतलब अस्सी कौन है आपका ए है, और इन दोनों का भी सिंपलेस्ट फॉर्म लोगे तो कितना आ जाएगा, चार से पाँच आ जाएगा। दोनों ही तरीके सही थे, ठीक है। आपको इस मेथड पर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है, इस वाले मेथड पे ट्वेंटी परसेंट जिस तरीके से कर रहा हूँ, ठीक है मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब आपको क्या बात कर रहा है वो बोल रहा है कि C is twenty percent more than D. अब आप अपने सी और डी की बात करें, C is twenty percent more than D, C is twenty percent more than D. अगर डी कितना है आपका पाँच है तो सी कितना है आपका छः है। समझने की कोशिश करना, ट्वेंटी परसेंट का मतलब कितना होता है मेरे दोस्त, आप बोलोगे कितना होता है, एक अपॉन पाँच होता है, ठीक है। तो आपका जो डी है अगर वो पाँच है, इस पाँच से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा मतलब ये एक ज़्यादा कौन है आपका, डी है। तो मतलब अगर आपका डी कितना है पाँच, तो इससे एक ज़्यादा आपका क्या है, सी है, ठीक है। अभी मैंने डी बोल दिया था तो वहाँ पे क्या होगा, सी होगा, ठीक है। कंफ्यूज मत हो जाना, बहुत ईजी चीज़ थी ये। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं है, ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे। अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि D, if D is twenty five percent less than A, D is twenty five percent less than A, twenty five percent का मतलब कितना होता है मेरे भाई, आप बोलोगे एक बटा चार होता है, ठीक है। क्या बोल रहा है, D is twenty five percent less than A, तो ये क्या है मेरे भाई आपका ए है। इस ए चार से ट्वेंटी फाइव परसेंट, इस चार का ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा, एक आएगा, तो ठीक है। इस चार से एक कम कौन है आपका, डी है। अगर ए कितना है आपका चार है, इस चार से ट्वेंटी फाइव परसेंट कम मतलब एक कम कौन है आपका, डी है। अगर ये चार है तो मेरे भाई ये कितना आ गया आपका, तीन आ गया। इतनी सी चीज़ आपको समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है, समझ में आई गई होगी इतनी चीज़। अब देखो आगे बढ़ना, यहाँ पे देखो डी, यहाँ पे भी डी, यहाँ पे ए, इनमें सबसे ज़्यादा कॉमन देखते हैं चीज़ों को, और अब इसको किस तरीके से सॉल्व करूंगा उस चीज़ को समझने की बस कोशिश करना, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ से कुछ नहीं बन पाएगा इन दोनों से, ठीक है। बनेगा किससे, ये इससे, इससे, और बनेगा तो तीनों से ही, लेकिन है ना अभी देखना, अभी एक बार देखो, ऐसा नहीं समझ में आएगा, ऐसा समझना। इसको एक बार रब कर दूं फिर समझना।
देखो अब देखो मैं क्या करूंगा वो चीज़ समझने की कोशिश करना। मैंने लिखा सी रेशो डी तो कितना है, आप बोलोगे छः से पाँच है। फिर मैं लिख रहा हूँ डी रेशो ए तो आप बोलोगे कितना है, तीन से चार है। अब समझ में आया मैं क्या बोलना चाह रहा था, ठीक है, इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। तो यहाँ से मेरा क्या निकल जाएगा, C ratio D ratio A निकल जाएगा। तो आप कैसे निकाल लोगे इसको, इजीली निकाल लोगे। छः तिया अट्ठारह हो गया ये मेरा भाई। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया आपका, पंद्रह आ गया मेरा भाई। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा मेरे भाई। कितना आ गया, बीस आ गया। इतनी चीज समझ में आई कि नहीं आई। लेकिन अगर मैं इस रेशो में देखता हूं तो ए कितना है मेरा भाई, चार है सिर्फ। ए कितना है यहाँ पे, चार है। लेकिन इस रेशो से ए कितना है आपका, ट्वेंटी आया। तो मेरे को ए को इक्वल बनाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं किससे इंटू करूँ कि ए यहाँ पे कितना है बीस, तो यहाँ पे भी बीस बन जाए, तो आप बोलोगे पाँच से इंटू कर दो। जब मैं यहाँ पे पाँच से इंटू कर दूंगा तो ए तो बन जाएगा बीस और जो आपका बी है वो बन जाएगा आपका पच्चीस। वो बी कितना बन जाएगा आपका पच्चीस। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना। आपका जो ये कितना है, C ratio D ratio A ratio कितना है बी, ठीक है। ये कितना है आपका, सी कितना है आपका अट्ठारह, डी कितना है आपका पंद्रह, बी ए कितना है आपका बीस और बी कितना आ चुका है आपका पच्चीस। अब आपको क्या देखना है, ऑप्शन देखना है, ठीक है। ऑप्शन में सिर्फ बी और सी की बात हो रही है, बी और सी की बात हो रही है, बी और सी की बात हो रही है। आपको ना ए से मतलब है ना आपको डी से मतलब है। इतनी चीज़ें समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। अब देखना, अब मेरी बात ध्यान से समझना, ठीक है। अब देखो बी और सी की बात करते हैं। अगर मैं सी और बी की बात करता हूं तो सी कितना है आपका, आप बोलोगे अट्ठारह है, और बी कितना है आपका, आप बोलोगे पच्चीस है, ठीक है। अगर मैं पच्चीस को अट्ठारह से डिवाइड करता हूं तो आपका वन पॉइंट समथिंग आएगा, और वन पॉइंट समथिंग यहाँ पे कुछ भी नहीं है, वन पॉइंट समथिंग यहाँ पे कुछ भी नहीं है। मतलब आपका डिवाइड क्या करा गया है, अट्ठारह को डिवाइड करा गया है पच्चीस से। मतलब इसको अगर मैं फ्रैक्शन फॉर्म में लिखूं तो सी अपॉन बी ये कितना आएगा आपका, अट्ठारह अपॉन पच्चीस आएगा, ठीक है। अब जब मैं इसको इससे डिवाइड करूंगा तो जीरो पॉइंट समथिंग आएगा और जीरो पॉइंट समथिंग की ही बात करी गई है। और यहाँ से कितना आ जाएगा ये सी और ये बी उधर चल जाएगा। जब इसको इससे डिवाइड करोगे, अट्ठारह को जब पच्चीस से डिवाइड करोगे देखो तो जीरो पॉइंट पॉइंट लगाओगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। एक सौ अस्सी को पच्चीस से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, सात। और यहाँ पे दो ऑप्शन है जिसमें जीरो पॉइंट सेवन है, जीरो पॉइंट सेवन है, ठीक है। तो मतलब आंसर कितना रहने वाला है आपका, जीरो पॉइंट सेवन टू रहने वाला है। और ये जो बी था ये इधर चल जाएगा तो ये इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये कितना आ गया, सी is equals to कितना आ गया आपका, zero point seven two B. C is equals to कितना आ गया आपका मेरे भाई, zero point seven two B. आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है मेरे भाई। समझ में आया कि नहीं आया? बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत प्यारा क्वेश्चन था। I hope आपको समझ में आया होगा और मजा आया होगा। आगे बढ़ते हैं। देखो देखो क्या बोल रहा है। अब वही price into consumption is equals to क्या होता है आपका एक्सपेंडिचर, कल कराया था उसी पे क्वेश्चन आया, समझने की कोशिश करना, बहुत हलवा सा क्वेश्चन है, उड़ाएंगे इसको जल्दी से। The price of sugar has increase by 18%, a person want to increase the expenditure by 12% only, by what percent correct to one decimal place should he decrease his consumption. भाई क्या बोल रहा है, चीनी की कीमत 18% बढ़ जाती है, एक व्यक्ति अपना व्यय केवल 12% बढ़ाना चाहता है, उसे अपनी खपत में कितने प्रतिशत एक दशमलव स्थान तक सही की कमी करनी चाहिए। समझने की कोशिश करना, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो कल मैंने आपको समझाया था कि प्राइस is equals to क्या होता है आपका कंजम, कल मैंने आपको क्या समझाया था <laughs> आपका क्या होता है price into consumption is equals to क्या होता है मेरे दोस्त आपका एक्सपेंडिचर होता है। यही चीज मैंने आपको समझाई थी, ठीक है। कल मैंने आपको एक चीज बोली थी कि एक्सपेंडिचर जब कांस्टेंट हो तो क्या होता है, कंजम्पशन का रेशियो क्या होता है, जो प्राइस का रेशियो होता है उसका रेसिप्रोकल हो जाता है, ठीक है। अभी एक चीज समझने की कोशिश करना, ये जो सेकंड टाइप है इस पे वो है, यहाँ पे आपको एक्सपेंडिचर चेंज बोल रहा है और आपसे पूछ रहा है कि कंजम्पशन में क्या चेंजेस आएंगे। ये क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको बोल रहा है कि प्राइस आपकी 18% बढ़ गई। 18% का मतलब होता है नौ अपॉन पचास, फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है 18% की, 18% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है आप बोलोगे नाइन अपॉन कितनी होती है, 50 होती है, ठीक है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं है, आप बोलोगे बिल्कुल आ गई। मतलब आपकी वैल्यू पहले कितनी थी, 18 थी और 50 थी, इस 50 का 18% मतलब कितना, 9, आपकी वैल्यू कितनी बढ़ गई अब 9 बढ़ गई, तो 9 बढ़ करके अब कितनी हो गई आपकी 59 हो गई। समझ में आया कि नहीं आया? मतलब आपकी वैल्यू शुरुआत में कितनी थी, 50 थी, प्राइस कितनी थी पहले आपकी 50 थी, अब 50 से बढ़ करके कितनी हो गई आपकी 59 हो गई है, ठीक है मेरे भाई। इतनी सी बात समझ में आई कि नहीं? और अगर आपकी एक्सपेंडिचर की बात करता हूँ ये तो बोल रहा है एक्सपेंडिचर जो है आपका 12% बढ़ रहा है। कितना बढ़ा रहा है मेरे भाई एक्सपेंडिचर आपका 12% बढ़ा रहा है। एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा रहा है मेरे भाई आपका 12% बढ़ा रहा है। 12% का मतलब कितना होता है, आप बोलोगे तीन अपॉन पच्चीस होता है। मतलब अगर आपका पहला एक्सपेंडिचर कितना था, इनिशियल एक्सपेंडिचर कितना था, 25 था, इस 25 का 12% कितना आएगा, 3 आएगा। तो अब कितना हो गया आपका एक्सपेंडिचर, 25 प्लस 3 28 हो गया है। समझ में आया कि नहीं आया? मतलब पहला एक्सपेंडिचर कितना था आपका 25 था, 25 पे 3 बढ़ गया एक्सपेंडिचर, तो कितना हो गया आपका 28 हो गया है, ठीक है। समझ में आई कि नहीं आई? इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? यहाँ पे आपसे कंजम्पशन पूछ रहा है तो कंजम्पशन यहाँ पे सी वन रहा होगा, यहाँ पे कितना रहा होगा, सी टू रहा होगा, ठीक है। तो कंजम्पशन में चेंज पूछ रहा है, ठीक है। मतलब price into consumption C one करा होगा तो मेरा इतना आएगा, प्राइस इंटू सी टू मैंने करा होगा तो एक्सपेंडिचर मेरा इतना आया होगा, ठीक है। पहले तो मैं इसको बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूँ, उसके बाद में अपन इन क्वेश्चंस को उड़ाते हुए चलेंगे, अगर आपको एक बार ये समझ में आ जाएगा तो ठीक है। देखो अब इससे करते हैं, ठीक है। यहाँ से मैं देखूंगा तो सी वन की जो वैल्यू आएगी क्या वो ये आएगी twenty five upon twenty five upon कितना आएगी, फिफ्टी आएगी, ठीक है। और अगर मैं देखूंगा यहाँ पे तो जो सी टू की वैल्यू है वो कितनी आएगी मेरे भाई आपकी यहाँ पे अट्ठाईस अपॉन कितनी आएगी, फिफ्टी नाइन आएगी क्या? आप बोलोगे बिल्कुल आएगी। ये आपका शुरुआत का कंजम्पशन रहा होगा, ये आपका बाद में जो फाइनल कंजम्पशन है वो रहा होगा। अगर मैं इन दोनों का रेशियो देखूं, C one ratio C two लूँ तो आप क्या बोलोगे कितना हो गया, पच्चीस अपॉन कितना हो गया आपका पचास, ठीक है मेरे भाई। और यहाँ पे ये कितना हो गया आपका मेरे भाई अट्ठाईस अपॉन कितना हो गया आपका फिफ्टी नाइन हो गया, कितना हो गया अट्ठाईस अपॉन फिफ्टी नाइन, ठीक है। आप देखो पच्चीस से इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कितना रह चुका है आपका एक अपॉन दो। अब देखो जब रेशो इस फॉर्म में हो, समझने की कोशिश करना, यहाँ पे ये कितना है एक्स रेशो वाई है, यहाँ पे कितना ये एक अपॉन दो है, या फिर ये समझो ये कितना है ए अपॉन बी, ये कितना है सी अपॉन डी। इस फॉर्म में जब भी रेशो होगा तो मेरे भाई क्या होता है, ये जो डी है ए के पास चल जाता है मल्टीप्लाई होने के लिए, और जो बी है सी के पास चल जाता है मल्टीप्लाई होने के लिए उड़ता हुआ। ये इसके पास ए डी के पास आ जाएगा उड़ता हुआ तो कितना हो जाएगा ए डी रेशो, और बी उड़ता हुआ सी के पास चल जाएगा तो ये कितना हो जाएगा सी बी हो जाएगा। इस तरीके से एक्स वाई का रेशो निकलेगा। ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? वही चीज़ अपन को बस यहाँ लगानी है, ठीक है। यार बहुत कुछ और बहुत बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, सब कुछ समझ में आना चाहिए, ठीक है। नहीं आ रहा हो ना तो प्लीज़ मेरे को बताना कि ये चीज़ समझ में नहीं आई। अब ये चीज़ इसके पास जाके मल्टीप्लाई हो जाएगी और ये चीज़ यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। एक बचा यहाँ पे तो एक से 59 मल्टीप्लाई होगा तो कितना रह जाएगा, 59 ही रह जाएगा, ठीक है। और ये जो दो है 28 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका 56 आ जाएगा। एक चीज़ हमेशा याद रखना, जब भी आपकी प्राइस बढ़ेगी तो कंजम्पशन तो डिक्रीज होगा ही होगा। कंजम्पशन आप क्या कर दोगे, कम कर दोगे। आप जो भी चीज़ कंज्यूम कर रहे हो उसको क्या कर दोगे, कम कंज्यूम करना चालू कर दोगे जैसे जैसे प्राइस बढ़ती जाएगी। तो आपका कंजम्पशन कितना था पहले, 59 था, अब 59 से अब कितना रह गया है मेरे भाई आपका 56 रह गया है। मतलब आपका कंजम्पशन कितना डिक्रीज हुआ, तीन यूनिट डिक्रीज हो गया। कितना यूनिट डिक्रीज हो गया, तीन यूनिट डिक्रीज हो गया। आपका कंजम्पशन कितना डिक्रीज हो गया, तीन यूनिट। आपसे ये पूछ रहा है कितने परसेंट कंजम्पशन आपका डिक्रीज हुआ, तो कितने यूनिट आप बोलोगे तीन। कितने पे, 59 पे, इंटू क्या है आपका 100, क्या है 100। अब देखो तीन सौ अपॉन फिफ्टी नाइन को आपको क्या करना है, तीन सौ को डिवाइड करना है 59 से, यहाँ से ये बनेगा तीन सौ अपॉन फिफ्टी नाइन। तो आपको क्या करना है, तीन सौ को डिवाइड करना है किससे, 59 से। अब कुछ अकलमंद क्या करेंगे, दिमाग लगाना जाएंगे किससे जाएगा, किससे जाएगा। पहले क्वेश्चन भी देखा करो, यहाँ पे देखा छः परसेंट, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे पाँच। भाई दशमलव में पूछ रहा है तो यहाँ छः परसेंट तो होगा ही नहीं कभी भी। छः, ये इन तीन, ये ऑप्शन तो कट ही गया, ये ऑप्शन तो कट ही गया, ठीक है। आपका ये, ये और ये बचता है, ठीक है मेरे भाई। अब इसको जब पाँच से काटोगे तो कितना आएगा पैंतालीस, तो ये कितना आ जाएगा टू नाइन्टी फाइव आ जाएगा। कितना आ जाएगा मेरे भाई आपका टू नाइन्टी फाइव आ जाएगा। कितने बार में, पाँच बार में। जब 59 को पाँच से इंटू करोगे तो कितना आएगा टू नाइन्टी फाइव आएगा। ढाई सौ वो पैंतालीस वो, तो कितना हो जाएगा टू नाइन्टी फाइव। अब बचता कितना है आपका, पाँच बचता है। पॉइंट लगाओगे इसके आगे तो दो जीरो और लगा दोगे इसके आगे, तो आपको पता है 59 से जब इसको काटोगे तो कम से कम ये इस, ये तो होगा नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। अब तीन, तीन बार में भी हो नहीं सकता, तो यही होना चाहिए आपका, फिर यही होना चाहिए ना आपका, ठीक है। तो समझ में आया आपका आंसर कितना है, 5.6 है आपका आंसर कितना है मेरे दोस्त, 5.6 आया है। समझ में आया कि नहीं आया, इतनी सी चीज़ ये बताओ, ठीक है। आपका ऑप्शन डी जो था इसका आंसर था। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब मैं आपको यहाँ पे एक बहुत प्यारी चीज़ समझाना चाहता हूँ, उसको समझना, I hope आपने ये नोट कर लिया होगा, ठीक है। इतनी माथा फोड़ी नहीं करनी है आपको, ठीक है, बहुत ईजी तरीके से करना है इसको, ठीक है। मेरी बात ध्यान से समझना, बस उड़ा दोगे इस क्वेश्चन को देखते ही बस। अभी एक दो क्वेश्चन और कराऊंगा तब समझ में आ जाएगा और अच्छी तरीके से, टेंशन मत लेना, ठीक है। इस चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है आपको तो लिखने की, पता है पेन कम चलाना है आपको वहाँ पे, ठीक है, बहुत कम चलाना है आपको पेन, बहुत कम, बस जितना मैंने लिखा इतना भी नहीं लिखना है आपको, तो अभी बताऊंगा, एक और तरीका बताऊंगा आपको डायरेक्ट करने का, मैंने ये लिख दिया इसलिए बता रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे कंजम्पशन का रेशो निकालना है ना, मतलब C one ratio C two निकालना है, तो क्या होगा समझना। आपको क्या करना है, इससे इसको मल्टीप्लाई करना है क्रॉस में, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ये 59 इंटू कितना आ जाएगा आपका 25, ठीक है। और इससे इसको मल्टीप्लाई करना है आपको, तो ये कितना आ जाएगा आपका 50 इंटू कितना आ जाएगा 28। और ये क्या हो चुका है मेरे भाई, आपका रेशो हो चुका है कंजम्पशन का। अब यहाँ से जो कट रहा है उसको काट दो, 25 से कितनी बार गया, दो बार गया, तो ये कितना आ गया आपका 59 आ गया, और ये कितना आ जाएगा मेरे भाई आपका कितना आ जाएगा 56 आ जाएगा। इतनी चीज़ समझ में आई। अब देख सकते हो आप कितना तीन का डिक्रीज हुआ, अरे 56 आएगा ना, तीन का डिक्रीज हुआ कितने पे, 59 पे, ये कितना आ गया इंटू हंड्रेड आ गया, ठीक है। तो इसको जब डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, या फाइव पॉइंट समथिंग आ जाएगा, जो कि क्या होगा आपका आंसर होगा, ठीक है। निकाल लेना आगे से, समझ में आ गया होगा आपको ये। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है, the price of sugar has increased by 22%, a person want to increase his expenditure by 12% only, by what percent should he decrease his consumption nearest to the one decimal. ठीक है भाई, चीनी की कीमत 22% बढ़ जाती है, एक व्यक्ति अपने व्यय में केवल 12% की वृद्धि करना चाहता है, उसे अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी एक दशमलव स्थान तक सही करनी चाहिए। बहुत ईजी क्वेश्चन है समझना, ठीक है। आप देखो ऑप्शन भी देखो कैसे दे रखे हैं, ठीक है, ऑप्शन भी देख लिया करो, क्वेश्चन देखते हैं। आप देखो क्या बोल रहा है भाई, ये प्राइस हो गया इनटू क्या हो गया आपका कंजम्पशन हो गया, आपका क्या हो गया एक्सपेंडिचर हो गया। ये पूछ रहा है आपसे इसमें क्या चेंजेस आ रहे हैं। आपसे क्या बोल रहा है, जो प्राइस है शुगर की वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है 22%। अगर मैं मानूं कि प्राइस कितनी थी शुरुआत में, 100 थी, 100 पे 22% बढ़ गई प्राइस, तो अब कितने हो गई आप बोलोगे 122 हो गई। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं। फिर बोल रहा है कि उसका एक्सपेंडिचर है मेरे भाई वो कितना बढ़ गया है, आप बोल रहे हो 12% बढ़ गया है। मतलब अगर एक्सपेंडिचर शुरुआत में 100 था तो 100 से बढ़कर के कितना हो गया आपका 112 हो गया है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। फिर आपको क्या निकालना है, C one ratio C two निकालना है, ठीक है। तो आप यहाँ से पाओगे इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ जाएगा आपका एक सौ बाईस इंटू सौ आ जाएगा, और आप क्या पाओगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई आपका सी टू आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ बाईस है ना, ये एक सौ बारह इंटू कितना आ जाएगा आपका मेरे दोस्त, सौ आ जाएगा। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं? अब देखो इस सौ से ये सौ कट गया, ठीक है। अब क्या हुआ, आपका कंजम्पशन का जो रेशो है वो कितना है, एक सौ बाईस से एक सौ बारह है। आप देख सकते हो यहाँ पे कितने का डिफरेंस आया है। आप बोलोगे सीधा सीधा दस का डिफरेंस आया है। कितना है, दस का डिफरेंस आया। और कितने पे, एक सौ बाईस पे, इंटू कितना आ गया आपका, हंड्रेड आ गया। तो मतलब आपको क्या करना है, हज़ार को डिवाइड करना है किससे, एक सौ बाईस से करना है। किससे करना है, एक सौ बाईस से। भाई आठ, आठ का मतलब कितना हो गया, आठ सौ, और ये आंसर जाएगा आठ में आराम से, क्योंकि बाईस इंटू आठ करोगे तो आपका कितना आएगा, ये कितना जाएगा, आठ, one sixty eight, one sixteen. Okay देखो देखो एक मिनट, देखो पहले तो ये देखो कि ये वाला ऑप्शन तो कट गया, ठीक है, टेन परसेंट तो हो ही नहीं सकता किसी भी हालत में, ठीक है। सेवन पॉइंट एट जो है ये भी आपका कट गया। अब दो ऑप्शन तो कट गए। अब आपको क्या करना है, हज़ार को डिवाइड करना है किससे, इससे। पहले इसको काटना चाहो तो काट लो, तो कितना आ जाएगा आपका पाँच सौ अपॉन में कितना आ जाएगा आपका, ये सिक्सटी वन आ गया। कितना आ गया, सिक्सटी वन। एट, अब इसको डिवाइड करोगे पाँच सौ तो, तो मतलब एट टाइम्स हो जाएगा ही जाएगा, आपको पता है कि एट टाइम जाएगा, तो एट टाइम जाएगा तो कितना आ जाएगा, फोर एटी एट आ जाएगा, मतलब बारह बचा। पॉइंट लगाओगे तो बारह के बाद एक सौ बीस लगाओगे, मतलब कितना आएगा आपका ये वन, ठीक है, पॉइंट, फिर ऐसा आगे जाएगा, मतलब एट पॉइंट वन समथिंग आया। तो आपका एट पॉइंट सिक्स तो बहुत ही ज़्यादा हो गया, कितना हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। मतलब आपका आंसर किसके नियरेस्ट आ रहा है, एट पॉइंट वन के समथिंग आ रहा है, और जो कि ऑप्शन में सिर्फ एक ही ऑप्शन है एट पॉइंट टू परसेंट। तो आपका आंसर कितना रह जाएगा, एट पॉइंट टू परसेंट रह जाएगा। ठीक है मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं। आपको समझ में तो आ रहा है ना, एक सेकेंड मैं देख लूँ स्क्रीन पर सब सही तो दिख रहा है। देखो मेरे भाई क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the price of sugar has increased by seventeen percent, a person want to increase his expenditure by eight percent only, by what percent should he decrease his consumption nearest to one decimal place. Same वही क्वेश्चन है। अब देखो बहुत तेजी से करने की कोशिश करना है इसको। Price into consumption is equals to क्या होता है आपका, एक्सपेंडिचर होता है। अगर प्राइस शुरुआत में कितनी रही होगी, सौ रही होगी, तो सौ पे सत्रह परसेंट का इंक्रीज मतलब एक सौ सत्रह हो गया है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, एक्सपेंडिचर को क्या आठ परसेंट बढ़ाना चाहता है। अगर एक्सपेंडिचर शुरुआत में एक सौ था तो अब कितना रह गया आपका एक्सपेंडिचर, एक सौ आठ हो गया है, ठीक है, बढ़ गया है वो इतना। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना। जब अपन रेशो ले रहे थे, सी वन कितना आ रहा था, इन दोनों का मल्टीप्लाई, ठीक है, सी वन कितना आ रहा था, एक सौ सत्रह इंटू हंड्रेड का मल्टीप्लाई आ रहा था, और जो सी टू है आपका वो कितना आ रहा था, एक सौ आठ इंटू कितना आ रहा था आपका, सौ आ रहा था। अब आपको पता है ध्यान रखनी है चीज़ें और सीखनी है चीज़ें बहुत अच्छे से, ठीक है। सीखनी क्या है आपको, अब क्या करना है, सीखना है, ये नहीं लिखना है और ये भी नहीं लिखना है, आपको डायरेक्ट लिखना है कि प्राइस कितनी बढ़ी, सौ से कितने हो गए, सत्रह मन में चले गई।
फिर एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा, सौ से कितना हो गया, एक सौ आठ हो गया। तो मतलब कंजम्पशन का जो रेशियो रहने वाला है वो कितना रहने वाला है, देखो ये सौ से सौ कट जाता है इसलिए बता रहा हूँ। तो आपको डायरेक्ट क्या पता होना चाहिए कि एक सौ सत्रह से कितना हो चुका है आपका कंजम्पशन, एक सौ आठ, मतलब यहाँ पे कितना हो गया एक सौ सत्रह तक कितना हो गया आपका कंजम्पशन, एक सौ आठ हो गया है। कितना हो गया एक सौ आठ। आप देख सकते हो दो ये और सात ये, मतलब कंजम्पशन कितना डिक्रीज हो गया आपका, नो डिक्रीज हो गया। और कितने पे डिक्रीज हो गया, आप बोलेंगे एक सौ सत्रह पे डिक्रीज हो गया, इंटू सौ, आपको परसेंट ही तो निकालना है, इंटू सौ, ये आपका आंसर आ चुका है। ठीक है, नौ अपॉन एक सौ सत्रह इंटू सौ, मतलब आपको क्या करना है, नौ सौ को डिवाइड करना है एक सौ सत्रह से। ठीक है, अगर मैं इसको आठ से करता हूँ, ठीक है, आठ से करता हूँ तो आठ सौ सीधा सीधा वो हो गया और ये नौ सौ से ऊपर चल जाएगा, मतलब सात पॉइंट समथिंग आंसर आएगा। तो आपका ये एट पॉइंट वन कट गया है और eight point two, eight point three भी कट गया है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, आठ सौ वो, हाँ, तो आपका आंसर कितना होगा, सेवन पॉइंट सेवन या सेवन पॉइंट नाइन होगा। ठीक है, अब आप निकाल लोगे, दो ऑप्शन रह गए, तो सेवन तो ये हो गया आपका, ठीक है, वन वन नाइन और सात सौ, तो ये कितना हो गया आपका एट वन नाइन ये हो गया आपका। बचा कितना एटी वन, कितना बचा आपका एटी वन, तो ये कितना हो गया एट वन जीरो हो गया। तो आपका कितना हो रहा था seven point seven, seven point nine हो नहीं सकता, तो ये कितना हो गया सेवन पॉइंट सेवन परसेंट हो गया। कितना हो गया सेवन पॉइंट सेवन परसेंट आपका क्या हो चुका है, आंसर हो चुका है। ठीक है, ये चीज़ चीज़ है, मैं आपको पता है वो चीज़ें सिखा रहा हूँ जो आपको यूज़ लेनी है, आपको देखना है कि मैं क्या कर रहा हूँ, किस तरीके से कर रहा हूँ, ऑप्शन को किस तरीके से देख रहा हूँ, ऑप्शन से किस तरीके से खेल रहा हूँ, ये सब चीज़ें आपको सीखनी है यार। ठीक है, तभी पेपर में अच्छा कर पाओगे, पेपर तभी क्लियर होगा जब आपको सब कुछ आता हो, ऑप्शन से खेलना भी आता हो, उनके दो तीन तरीके भी पता हो। पता है मैंने आपको पहले ही बोला था, जब पच्चीस क्वेश्चन आ रहे हैं ना cgl में, maths में अगर पच्चीस क्वेश्चन आ रहे हैं ना आपके, कितने आ रहे हैं पच्चीस क्वेश्चन, तो मेरे भाई ये पच्चीस क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं कभी ना कभी पढ़े हुए होने चाहिए। आप इनको देख करके ये नहीं सोचना चाहिए पेपर में कि यार पढ़ा ही नहीं था ये तो, यार ये बाहर से आ गया यार, इस तरीके से नहीं होना चाहिए। ये पच्चीस क्वेश्चन आपको देखे हुए होने चाहिए, ये आपको आने ही चाहिए। समय कम रह रहा है तो वो बात अलग है, लेकिन ये पच्चीस क्वेश्चन मेरे भाई आपको आने चाहिए, आपकी तैयारी इस तरीके से होनी चाहिए। ठीक है, और वही मैं कराने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप पच्चीस क्वेश्चन जब वहाँ पे जाओ देखो तो आपको मज़ा आ जाए। ठीक है, अब देखो इसको देखो, the price, the price of sugar is increased by seventeen percent. A person want to increase his expenditure by seven percent only. By what percentage is correct to one decimal place should he reduce his consumption? चीनी की कीमत सत्रह परसेंट बढ़ जाती है, एक व्यक्ति केवल, एक व्यक्ति अपना व्यय केवल सात परसेंट बढ़ाना चाहता है, उससे अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए? बहुत ईजी क्वेश्चन है, समझना। देखो प्राइस इनटू कंजम्पशन, वही चीज़ चल रही है यार भाई। एक चीज़ याद रखना, ये सारे क्वेश्चन देख लो आप, यहाँ पे देख सकते हो 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, 12 जून 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। प्राइस इंटू कंजम्पशन कितना होता है आपका, एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है मेरे भाई। अब देखो क्या बोल रहा है कि प्राइस जो है आपकी कितनी बढ़ी, 17% बढ़ गई, मतलब 100 से कितनी बढ़ गई आपकी, 117 हो गई, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है आपको, एक्सपेंडिचर कितना इंक्रीज करना है, 100 था आपका एक्सपेंडिचर तो उस पर 7% इंक्रीज करना, तो एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, 107 हो जाएगा। ये चीज़ लिखनी है और यही रेशो बन गया आपका, ठीक है मेरे भाई। इस तरीके से करना है, बहुत बहुत जल्दी करना है इस चीज़ को। अब कितने का डिफरेंस आ रहा है मेरे भाई, आप बोलोगे 10 का डिफरेंस आ रहा है, कंजम्पशन में कितने का डिक्रीज हुआ, 10 का डिक्रीज हुआ, और कितने पे डिक्रीज हुआ, आप बोलोगे 117 पे डिक्रीज हुआ, इंटू कितना आ जाएगा आपका, 100 आ जाएगा, तो आपका कितना आ जाएगा ये हज़ार बटे सत्रह प्रतिशत आपका क्या हो चुका है, आंसर आ चुका है। इसको आप काटना पीटना चाहो, एक सत्रह आएगा ना, काटना पीटना चाहो, काट पीटो, आंसर निकालो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो ये सब कुछ cgl में आया हुआ क्वेश्चन है, इसी तरीके से cgl होता है, हमेशा याद रखना। आजकल जो पैटर्न चलता है ना cgl में, एक मतलब हर साल समझना, ये आपका cgl आएगा 2022 आएगा। अगर इसमें है ना cgl जैसे शिफ्टों में होगा, 16 शिफ्टों में पेपर है, ठीक है, तो एक पेपर में देगा एक टाइप का क्वेश्चन, दूसरे में देगा, ठीक है, दूसरे टाइप का क्वेश्चन, और इन दोनों टाइपों को ही रिपीट करता रहेगा वो सोलह, सोलह पेपरों तक। समझ में आया कि नहीं आया? आप खुद देख सकते हो कि 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, और ये जो जितने भी क्वेश्चन कराए अभी 2019 में आया क्वेश्चन है। अभी अपन 2019 कर रहे हैं, 2019 को खत्म होते ही अभी अभी पढ़ेंगे अपन, टेंशन मत लेना, पूरा 27 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है भाई, the price of sugar is increased by 24%, a person want to increase his expenditure by 15% only. मतलब आपका C one ratio C two कितना आ जाएगा आपका, कंजम प्राइस कितनी बढ़ रही है, 100 से 124 हो गई है, ठीक है मेरे भाई। आपका सी टू जो है वो कितना हो जाएगा, एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया आपका, 15% बढ़ गया, मतलब 100 से कितना हो गया आपका, 115 हो गया है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? अब ये पूछा जा रहा है कंजम्पशन में कितना डिक्रीज हुआ, तो आप बोल सकते हो 4 ये 5 ये, तो 9 का डिक्रीज हुआ, और कितने पे हुआ है आप बोलोगे 124 पे डिक्रीज हुआ है, इंटू हंड्रेड लगा दोगे आप, तो नौ सौ अपॉन नौ सौ अपॉन कितना आ चुका है आपका, 124 आ चुका है, ठीक है। अब देखो सात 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 दिख रहा है, मतलब 124 को आपको क्या करना पड़ेगा, 7 से इंटू करना पड़ेगा, मतलब आपका मेरे भाई 700 तो ये आ गया जब 100 को इससे करोगे, और 24 को जब 7 से इंटू करोगे तो ये कितना आ जाएगा मेरे भाई आपका, कितना आ जाएगा 168 आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आप बोलोगे बिल्कुल आ जाएगा। 24 सेवन जा कितना होता है आपका 128 होता है, वो 168 होता है, तो ये कितना हो गया आपका 8, ये कितना हो गया 6, और ये कितना हो गया आपका 8, तो ये कितना हो गया 8 6 8, इतना ही हो गया ना, सही तो कराया ना मैंने मेरे भाई, आठ आठ सोलह, सोलह चौ बाईस, मतलब कितना हो गया आपका 4, और ये भी कितना बना रहा है आपका सात सात इंटू कितना करा है मैंने, सात, फोर्टी नाइन, चार, सही बना रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है, सही आया है, ठीक है। तो कितना आएगा आपका, 900 को जब इससे डिवाइड करोगे 124 से तो कितना आएगा 868, मतलब यहाँ पे कितना बच गया आपका 32, मतलब कितना हो जाएगा ये 320, मतलब कितना आ गया आपका 7.2, 7 पॉइंट इससे तो बड़ा है 7.2 और 7.5 से छोटा है 7.2 और 6.9 तो हो ही नहीं सकता, 7 की लाइन में आंसर है, तो आपका क्या हो गया आंसर 7.3 हो गया आंसर। कितना हो गया 7.3। देखो समझने की कोशिश करना, मैं ये आपको दिखाना नहीं चाह रहा कि मेरी कैलकुलेशन कितनी तेज है, मैं भी अगर पेपर में करूँगा तो इसी तरीके से करूँगा। और मैं चाहता हूँ कि जो भी मेरे से पढ़ रहा है ना मेरा दोस्त, देखो जो भी मेरे से पढ़ रहा है ना, मैं चाहता हूँ कि मैं उसको मेरे से बेहतर बनाऊँ, मेरे से बहुत बेहतर बनाऊँ, बहुत बेहतर। आपको इस तरीके से कैलकुलेशन आनी चाहिए जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। भाई 900 को डिवाइड करना है 124 से, पहले ऑप्शन देखे हुए थे आपके कि सात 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 है, तो सात से जब मैं एक सौ चौबीस को इंटू करूँगा मतलब सात सौ प्लस चौबीस इंटू सात करूँगा तो कितना होता है वन सिक्सटी एट होता है, तो टोटल कितना हो गया एट सिक्सटी एट हो गया। 900 में से 868 करूँगा तो मतलब 32 बचा, ठीक है, पॉइंट आएगा सात के बाद तो कितना हो गया 320 हो गया। एक सौ चौबीस इंटू दो करूँगा तो कितना आएगा मेरा चौबीस चौबीस फोर्टी एट और दो सौ टू फोर्टी एट आएगा, मतलब सेवन पॉइंट टू के समथिंग आएगा आपका आंसर। और आप ऑप्शन पे गए तो यहाँ पे सेवन पॉइंट वन हो गया, तो सेवन पॉइंट टू से कम हो गया ये आपका, ये सिक्स पॉइंट नाइन है तो हो ही नहीं सकता, ये सेवन पॉइंट फाइव आपका बहुत ज़्यादा हो गया किससे सेवन पॉइंट टू से, तो नियरेस्ट क्या है आपका सेवन पॉइंट थ्री है, तो ये क्या हो गया आपका आंसर। समझ में आया, अप्रोक्सीमेशन था ये। आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, एक चीनी की एक चीनी की कीमत 21% बढ़ जाती है, एक व्यक्ति अपना व्यय केवल 12% बढ़ाना चाहता है, ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है। चीनी की कीमत कितनी बढ़ गई 20% बढ़ गई, मतलब चीनी की कीमत कितनी थी 100 थी, 100 पे कितने बढ़ गई 21% बढ़ गई, मतलब कितनी हो गई 121 हो गई, ठीक है। ये आपका क्या है एक्सपेंडिचर, ये आपका प्राइस है और ये क्या आपका कंजम्पशन है, ठीक है। प्राइस एक्सपेंडिचर क्या बोल रहा है, एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया 12% बढ़ गया, मतलब अगर एक्सपेंडिचर 12 था पहले तो अब कितना हो गया 112 हो गया। तो जो कंजम्पशन का रेशियो आएगा वो इन दोनों का आ जाएगा, ये 100 और ये 100 कट जाएंगे जब इन दोनों से मल्टीप्लाई करके रेशियो निकालोगे तो इस तरीके से हो गया। तो ये 8 ये और 9 ये, तो 9 को किससे डिवाइड करना है आपको एक सौ इक्कीस इंटू हंड्रेड, ये क्या होगा आपका प्रतिशत आंसर। इसको खुद से डिवाइड करना, आगे करना, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो ये भी सेम क्वेश्चन है, खुद से करना, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये भी बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, खुद से करना, आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है, ठीक है, और 2019 में ये क्वेश्चन आए थे, ठीक है। वैसे तो 15-16 क्वेश्चन थे, मैंने 12 क्वेश्चन लिए, ये सबसे बेस्ट क्वेश्चन थे, जो सबसे बेस्ट क्वेश्चन थे मैंने वही लिए हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहे थे प्राइस इंटू कंजम्पशन वाले क्वेश्चन किसमें 2019 में। समझ में आया कि नहीं आया? तो जो सबसे अच्छा था, जो अच्छी अच्छी चीज़, जो सबसे अच्छे क्वेश्चन थे, जो सबसे अच्छे पार्ट थे क्वेश्चंस के, वो मैंने लिए हैं, ठीक है। आपको मैंने बिल्कुल समझाया, अच्छे तरीके से समझाया, इसको सेकंड्स में करने का मैंने आपको तरीका बताया, ठीक है। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, <laughs> ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, if the length of a rectangle is increased by 40% and the breadth is decrease by 20%, ठीक है, then the area of rectangle is increased by X percent, find the value of X. मेरे भाई समझने की कोशिश करना, आपको सबसे पहली चीज़ जो पता होनी चाहिए कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल, क्या बोलना चाह रहा हूँ, area of rectangle is equal to होता है आपका लेंथ इनटू ब्रेथ होता है। क्या बोल रहा है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है। भाई क्या बोल रहा है आपका कि जो आपका रेक्टेंगल है उसकी लेंथ 40% बढ़ जाती है। क्या बोल रहा है आपका एरिया, क्या बोल, क्या बोलना चाह रहा है ये कि जो आपका लेंथ है वो कितनी बढ़ रही है, 40% बढ़ रही है। 40% का मतलब कितना होता है, दो अपॉन पाँच। अगर इनिशियली कितनी थी आपकी लेंथ, 5 थी, तो 5 का 40% कितना होता है मेरे भाई, आप बोलोगे 2 होता है। तो 5 का 2, 5 पे कितनी बढ़ी, 2 बढ़ी, तो अब कितनी हो गई आपकी, 7 हो गई है। तो इनिशियली अगर आपकी लेंथ कितनी थी मेरे भाई, 5 थी, तो 5 से 2 बढ़ करके अब कितनी हो चुकी है आपकी, 7 हो चुकी है लेंथ। फिर वो वही बात कर रहा है कि breadth is decreased by 20%। क्या बोल रहा है, breadth is decrease by 20%। 20% का मतलब होता है 1/5। कितना होता है मेरे भाई, 1/5 होता है। कितना होता है, 1/5। इस 5 का 20% निकालोगे मतलब कितना आएगा आपका, 1 आएगा। मतलब आपकी ब्रेथ कितनी थी, 5 थी, 5 पे ये 20% डिक्रीज हुई, मतलब ये 1 का डिक्रीज हुआ, तो मतलब अब ब्रेथ कितनी रह गई आपकी, 5 से कितनी रह गई आपकी, 4 रह गई। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, इतनी चीज़ें समझ में आई कि नहीं आई। अब आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, बहुत प्यारी चीज़ है। अब आपको पता है कि लेंथ इनटू ब्रेथ आपका एरिया कितना जाता है, 25 आ जाता है। कितना आता है, 25 आ जाता है। फिर यहाँ पे भी देखता हूँ कि लेंथ इनटू ब्रेथ, अब कितने होगी लेंथ, 7 और ब्रेथ कितनी होगी, 4, तो ये कितना आ गया मेरा भाई, 28 आ गया। तो मतलब मैं देख सकता हूँ कि मेरा एरिया इंक्रीज हुआ है, मेरा एरिया क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। और कितना इंक्रीज हुआ है, आप बोलोगे 3 यूनिट इंक्रीज हुआ है। और कितने पे इंक्रीज हुआ है, तो आप बोलोगे 25 पे इंक्रीज हुआ है। इंटू क्या करोगे आप, 100 करोगे, तो इसको इससे काटोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, 4 आ जाएगा। और आपका ओवरऑल एरिया जो इंक्रीज हुआ है वो कितना हो गया आपका, 12% इंक्रीज हो गया। कितना इंक्रीज हो गया है, 12%। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका, 12%। कितना है, 12%। ठीक है मेरे भाई, आगे बढ़े। और आपको इस, इसको करने का एक और तरीका है, सक्सेसिव वाला क्वेश्चन ही है, सक्सेसिव फॉर्म में ही है। आप इसको लगाओ x प्लस वाई, ठीक है, plus x into Y upon में कितना आ जाएगा, 100। ठीक है, ये इस तरीके से हो सकता है। आपको दे रखा है कि पहले कोई चीज़ 40% बढ़ रही है, फिर कोई चीज़ 20% घट रही है, तो क्या आएगा आपका, 40 माइनस 20 माइनस 40 इंटू, रुको इसको थोड़ा सा ऊपर समझाते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है इसलिए।
तो ये कितना आ जाएगा आपका चालीस माइनस बीस माइनस चालीस इंटू बीस अपॉन में कितना आ गया मेरे भाई आपका हंड्रेड, दो जीरो से ये दो जीरो कट के दो इंटू चार कितना हो गया आपका आठ हो गया। इन दोनों का डिफरेंस देखो तो कितना आएगा बीस आएगा, और इधर से कितना आ जाएगा आपका आठ आ जाएगा। तो यहाँ से कितना आ गया आपका ओवरऑल कितना आया आपका एरिया कितना इंक्रीज हो गया बारह परसेंट। कितना इंक्रीज हो गया आपका ओवरऑल एरिया बारह परसेंट। इस फॉर्मूले से इस तरीके से आप इसको सेकंड्स में निकाल सकते हो, माइंड में सॉल्व कर सकते हो, वर्बली सॉल्व कर सकते हो। cgl तीन मार्च दो हज़ार बीस मॉर्निंग में आया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है। दो हज़ार बीस के क्वेश्चन चालू हो गए यहाँ से। आगे बढ़ते हैं, देखो क्या बोल रहा है, बहुत इजी, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, if the difference between sixty two percent and eighty percent of a number is ninety eight, then the difference between ninety two percent and fifty six percent of a number will be क्या होगा। समझने की कोशिश करना, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, the difference between sixty two percent and eighty percent of a number is ninety eight. Number क्या है, आप उसको क्या मान लो, एक्स मान लो। वैसे तो मैं इसको बहुत जल्दी करने का तरीका बताऊंगा अभी। दूसरा क्या मान लो आप नंबर को एक बार के लिए एक्स मान लो, नंबर के लिए क्या मानो, नंबर को क्या मानोगे मेरे भाई आप एक बार के लिए एक्स मान लो। क्या है आपका नंबर, एक्स, ठीक है। आप समझने की कोशिश करना। वो बोल रहा है कि इसी एक्स का, इसी एक्स का एटी परसेंट और इसी एक्स का सिक्सटी परसेंट, ठीक है मेरे भाई, इन दोनों का मैं अगर डिफरेंस लेता हूं तो मेरा कितना आता है, आप बोलो कितना आ रहा है, मेरा वन नाइन्टी एट आ रहा है। ये समझ में आया कि नहीं आया? तो अस्सी परसेंट और कितना लिया है आपने, सिक्सटी टू परसेंट यहाँ पे कितना है, सिक्सटी टू परसेंट। इन दोनों का डिफरेंस लेता हूँ तो कितना आता है वन नाइन्टी एट। अस्सी में से सिक्सटी टू गया तो आपका कितना बचेगा एटीन परसेंट। कितना बचेगा एटीन परसेंट ऑफ एक्स। किसके बराबर आ गया आपका वन नाइन्टी एट के बराबर आ गया। तो x is equals to कितना आ जाएगा आपका वन नाइन्टी एट अपॉन कितना आ जाएगा एटीन इंटू कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड। इससे इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा आपका ग्यारह सौ। तो x की वैल्यू कितने आ चुकी है मेरे भाई, कितने आ चुकी है आपकी ग्यारह सौ। समझ गए या नहीं समझे? समझ गए। अब क्या बोल रहा है मेरे भाई आपका वो कि difference between ninety two percent and fifty two, fifty six percent of the number, इस x का, इस x का क्या बोल रहा है, इसी x का फिफ्टी, नाइन्टी टू परसेंट और इसी x का फिफ्टी सिक्स परसेंट के बीच में जो डिफरेंस है वो क्या होगा, ठीक है। तो आप बोलोगे नाइन्टी टू परसेंट और फिफ्टी सिक्स परसेंट इसी x का, तो इन दोनों में डिफरेंस कितना आएगा, चार वो और तीस और दो ये छत्तीस परसेंट। मतलब इस x का क्या पूछना चाह रहा है वो छत्तीस परसेंट पूछना चाह रहा है। क्या पूछना चाह रहा है इस x का वो छत्तीस परसेंट, मतलब x कितना है आपका ग्यारह सौ, ग्यारह सौ क्या पूछना चाह रहा है वो छत्तीस परसेंट। समझे कि नहीं समझे? अब कुछ लोग बोलेंगे सर समझ में नहीं आया, तो मेरे भाई वो ऐसे बोलना चाह रहा है x कितना है आपका ग्यारह सौ, इस ग्यारह सौ का नाइन्टी टू परसेंट और इसी ग्यारह सौ का, इसी ग्यारह सौ का कितना, कितना भाई फिफ्टी सिक्स परसेंट का डिफरेंस क्या होगा? मेरे भाई 1100 पूरे में से कॉमन आ जाएगा, आ जाएगा ही नहीं आ जाएगा? 96% में से 52, 56 काटोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये 36% आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। और मैंने यहाँ पर इसको x के फॉर्म में भी समझाया कि x का 92% और x का 56%, अगर इन दोनों का डिफरेंस लेता हूँ तो यहाँ पे कितना बनता है, 36% बनता है, किसका, ऑफ x बनता है। समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूँ, हर चीज़ समझा रहा हूँ, मज़ा आ रहा होगा, समझ में भी आ रहा होगा, ठीक है। देखो पेन बदलते हैं, तो अब इसका 36% निकालना है, मतलब ये परसेंट हटाओगे तो नीचे सौ आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट गए, 36 इंटू इलेवन करोगे मतलब 36, और ये कितना गया 36, तो ये कितना गया आपका 9, ये कितना गया आपका 6, और ये कितना गया 396। तो आपका ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल तरीके से सही आंसर है। समझ में आया कि नहीं आया? आया। अब देखो समझने की कोशिश करना, बहुत प्यारा तरीका बताने जा रहा हूँ एक, समझना उसको, ठीक है। रुक जाओ, पेज देख लूँ, पेज देख लूँ। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्या बोल रहा है, एक नंबर का 80% और उसी नंबर का 60%, 62% का जो डिफरेंस है वो कितना है आपका 198 है। मेरे भाई अब समझने की कोशिश करना क्वेश्चन में क्या बोल रहा है आपका, यही सेम क्वेश्चन है, उसी को करा रहा हूँ, डायरेक्ट कराने की कोशिश कर रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको क्या बोल रहा है, एक नंबर का 80% और उसी नंबर का 62% जो है आपका 198 के बराबर है। किसके बराबर है, 198 के बराबर। मतलब x का 80% और x का 62%, इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो कितना आता है 198। अब मेरे भाई पेपर में किस तरीके से करना वो चीज़ समझो। 80 और 62% का मतलब इन दोनों का डिफरेंस लिया तो कितना है मेरा 18%, मतलब 18% की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 198, ठीक है। 1% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से इसको डिवाइड करोगे 18 से इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा 11 आ जाएगी। मतलब सौ परसेंट, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आ चुकी है मेरे भाई, 1100 आ चुकी है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं? 100% की वैल्यू कितने की 1100 आ गई। 100% का मतलब क्या हो गया, एक्स हो गया, आपका जो नंबर है वो हो गया। अब आपसे पूछ रहा है कि जो आपका 92, इसी एक्स का 92% और 56% के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो आपका देखो 56 में 4 जोड़ोगे 60 हो जाएगा, 60 में 32 जोड़ोगे तो 92 हो जाएगा, ठीक है। तो कितना है आपका 36% आया, कितना है इन दोनों का डिफरेंस कितना है आपका 36% आया, ठीक है। तो 11, अभी आपको यहाँ पे पता है कि क्या है, 100% की वैल्यू किसके बराबर है, 1100 के बराबर है। यहाँ पे आपको क्या निकालनी है, 36% की वैल्यू निकालनी है। तो आप क्या करोगे, 1100 अपॉन में कितना कर दोगे, 100 इंटू थर्टी सिक्स कर दोगे, ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, और 11 को 36, देखो 11 का मल्टीप्लाई कैसे करते हैं वो भी सीख लो। ये 36 है, ठीक है, इसको 11 से मल्टीप्लाई करना है ना, तो आप क्या करो 3 और 6 को इस तरीके से लिख दो, तो ये जो 6 है यहाँ पे आ जाएगा और इन दोनों का एडिशन यहाँ पे आ जाएगा, और ये कितना आ गया आपका 3, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा 396, ये क्या आ चुका है आपका आंसर, ठीक है। ये तरीका समझने की कोशिश करो, इसी कॉन्सेप्ट को अगर आप समझ गए, सीख गए, तो बहुत तेजी से करोगे क्वेश्चंस को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो टेंशन मतलब बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आया हूँ, बहुत मस्त मस्त क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, इस पर बढ़ते हैं अपन, ठीक है। देखो भाई क्या बोल रहा है, वो इनकम बेस्ड वाला क्वेश्चन आ गया, 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है। Sonu saves 15% of her income. क्या बोल रहा है भाई, Sonu saves 15% of her income if her income rise increase by 20%। ठीक है, पहले तो ये समझो इनकम is equals to क्या हुआ आपका, एक्सपेंडिचर प्लस कितना हो जाएगा आपका, सेविंग हो जाएगा। ठीक है, आपको पता ही इनकम कितने, तो माने मान ली सौ रुपये थी। अब क्या बोल रहा है कि पंद्रह परसेंट वो सेव करता है सौ का, सौ का पंद्रह परसेंट मतलब पंद्रह रुपये वो सेव करता है, मतलब खर्च कितना करता होगा वो भाई आपका पिचासी रुपये खर्चा होगा। ठीक है मेरे भाई, अब वो बोल रहा है कि उसकी इनकम क्या हुई, बीस परसेंट बढ़ गई, तो मतलब बीस रुपये क्या हुई उसकी इनकम बढ़ गई। ठीक है मेरे भाई, and she still saves the amount as before. क्या बोल रहा है कि अभी भी वो कितना अमाउंट सेव करती है जितना वो पहले करती थी। What is the percentage increase in her expenditure, समझने की कोशिश करना। आज भी वो पंद्रह रुपये ही सेव कर रही है, समझ रहे हो। पहले जब सौ रुपये उसकी सैलरी तब भी वो पंद्रह रुपये कर रही थी, आज भी वो पंद्रह रुपये सेव कर रही है, मतलब उसकी सेविंग में कोई इंक्रीज नहीं हुआ, मतलब सेविंग कितनी है उसकी, जीरो रुपये है। ठीक है भाई, तो एक्सपेंडिचर में कितना इंक्रीज हुआ होगा, आप बोलोगे एक्सपेंडिचर में जो इंक्रीज हुआ होगा वो हुआ होगा बीस रुपये का। समझ में आया कि नहीं आया? एक्सपेंडिचर में कितने का इंक्रीज होगा, बीस रुपए का। ऐसे समझ में नहीं आया हो तो ऐसे समझ लो, इनकम उसकी सौ रुपये थी, एक्सपेंडिचर उसका पचासी रुपये था और सेविंग उसकी पंद्रह रुपये थी। इनकम में उसके बीस परसेंट का क्या हुआ, इंक्रीमेंट हुआ, मतलब उसकी इनकम कितनी हो चुकी है भाई, एक सौ बीस रुपये हो चुकी है। ठीक है, और आज भी उसकी एक सौ बीस रुपये सैलरी होने के बाद सेविंग कितनी है, पंद्रह रुपये है। कितनी है, पंद्रह रुपये। तो इनकम माइनस सेविंग करोगे तो एक्सपेंडिचर यहाँ पे आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, एक सौ पाँच रुपये आ जाएगा। एक्सपेंडिचर कितना आ गया, एक सौ पाँच आ गया, मतलब पिचासी से कोई आपका एक्सपेंडिचर कितना हो गया, एक सौ पाँच हो गया। आप देख सकते हो एक्सपेंडिचर कितना आ गया आपका, बीस रुपये आ गया। कितना आ गया, बीस रुपये, जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया था। ठीक है, आपसे क्या पूछ रहा है, एक्सपेंडिचर में इंक्रीज पूछ रहा है, तो आप आराम से कर सकते हो। एक्सपेंडिचर में इंक्रीज कितना हो जाएगा आपका, बीस रुपये का इंक्रीज हुआ है, कितने पे, पिचासी पे इंक्रीज हुआ है। इंटू क्या करोगे, सौ करोगे, यही करोगे आप, काटोगे इसको तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, चार आ जाएगा, और इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। सो सत्रह अपॉन चार, इसका मतलब कितना हुआ, एक अपॉन सत्रह का मतलब कितना होता है आपका, एक अपॉन सत्रह का मतलब होता है पाँच पंद्रह अपॉन सत्रह। तो आपका चार अपॉन सत्रह का मतलब कितना हो जाएगा, बीस साठ, मतलब साठ का मतलब तीन, तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा आपका आंसर। ठीक है, और साठ मतलब नाइन बचेगा तो कितना आ जाएगा, फाइव, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव आपका आंसर आ चुका है। आप इसको बेसिक से भी कैलकुलेट कर सकते हो, जिस तरीके से आप कैलकुलेट करते हो। यहाँ पे क्या आएगा आपका, चार सौ अपॉन सत्रह आएगा, उस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है मेरे भाई, समझ में आया कि नहीं आया? आगे बढ़ते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन था।
भाई क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखो, समझने की कोशिश करना। और शायद ये CGL 2020 में आया हुआ one of the best question था ये, ठीक है। The income of A is 60% less than income of B, ठीक है। समझने की कोशिश करना, रेशो से ही करेंगे इसको और रेशो से ही समझेंगे। ये ए रेशो बी हो गया, ठीक है, ये आपकी इनकम हो गई, ठीक है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ, समझा देता हूँ क्वेश्चन क्या बोल रहा है। The income of A is 60% less than that of B, the expenditure of A is equal to 60% of expenditure, uh, B's expenditure. If A's income is equals to 70% of B's expenditure, then what is the ratio of saving of A and B? मेरे भाई समझने की कोशिश करना, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन है, बहुत लॉजिकल क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन था ये। CGL का मेरे को one of the best question जो लगा था ये लगा था। इसके अलावा कुछ हार्ड ही नहीं था, सब कुछ रिपीटेड था। ये भी रिपीटेड ही है वैसे तो, लेकिन थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। समझने की कोशिश करना। क्या बोल रहा है, ए की इनकम जो है 60% कम है बी से। अगर बी की इनकम कितनी रही है मेरे भाई, 100 रुपये रही है, तो ए की इनकम उससे 60% कम कितनी रही होगी, 40 रही होगी कि नहीं रही होगी। या फिर इसको इस तरीके से समझो, 60% का मतलब कितना होता है आपका, तीन अपॉन पाँच होता है। अगर जो आपका बी है उसकी इनकम कितनी है, 5 है, तो इस 5 का 60% कम मतलब 5 से 3 कम, 5 से कितना कम, 3 कम, मतलब 2 क्या रही होगी, एक की इनकम रही होगी कि नहीं रही होगी, ठीक है। मतलब इससे इसको काटोगे तो भी दो पॉइंट दो रेशो पाँच ही आएगा। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। मैं क्या लगा रहा हूँ इसके साथ, टू एक्स लगा रहा हूँ, इसके साथ भी एक्स लगा रहा हूँ। कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। तो इनकम का रेशो कितना है, two x ratio five x. इतनी चीज़ समझ में आ गई। अब आपका भाई क्या बोल रहा है कि the expenditure of A is equals to 60% of B's expenditure. The expenditure of A, A का जो एक्सपेंडिचर है ना भाई, वो क्या बोल रहा है, बी के एक्सपेंडिचर के 60% के इक्वल है, ठीक है। बी के 60% के एक्सपेंडिचर के इक्वल है। 60% का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे 100 आ जाएगा। इस बी को मैं इधर ले आऊँगा तो ए अपॉन बी जो आएगा वो कितना आ जाएगा, तीन अपॉन पाँच आ जाएगा। और जो ये जो चीज़ बन रही है यहाँ पे जो रेशियो आएगा ए रेशियो बी का जो रेशियो आएगा ये क्या है, एक्सपेंडिचर का है। किसका है, एक्सपेंडिचर का। ये जो रेशियो आया वो किसका है, एक्सपेंडिचर का। तो मैं इसके साथ क्या लगा रहा हूँ, वाई लगा रहा हूँ। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। क्या लगाया मैंने इसके साथ, अरे यार क्या लगाया मैंने इसके साथ, फाइव वाई, ठीक है मेरे भाई। यहाँ तक किसी को भी प्रॉब्लम है तो बताओ। मतलब इनकम का रेशियो क्या आ चुका है आपका, ये आ चुका है। अगर मैं एक्सपेंडिचर की बात करूँ तो एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना आ चुका है मेरा भाई, थ्री वाई, और ये कितना आ चुका है, five Y. यहाँ तक किसी को भी प्रॉब्लम है तो बताओ, ये सारी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? बिल्कुल समझ में आई होगी, ठीक है। आप देखो समझने की कोशिश करना, क्या बोल रहा है, if A is income is, A की जो इनकम है वो इक्वल है seventy percent of B's expenditure. A की जो इनकम है, ए की इनकम कितनी है मेरे भाई, आप बोलोगे कितनी है, टू एक्स है। क्या बोलना चाह रहा है भाई मेरे, ए की जो इनकम है वो कितनी है आपकी, टू एक्स है। जो जो टू एक्स है ये इक्वल है सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट का मतलब seventy upon hundred, seventy percent of B's expenditure. और बी का जो एक्सपेंडिचर है भाई वो कितना है आपका, फाइव वाई है। तो वी का जो एक्सपेंडिचर है वो कितना है मेरे भाई आपका, फाइव वाई है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? यहाँ पे एक जीरो से ये एक जीरो कट गया, इस पाँच से इसको काटोगे तो दो आ जाएगा, और ये जो दो है इधर डिवाइड में, इधर जाके इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आएगा मेरे भाई आपका फोर, यहाँ पे कितना आएगा मेरा भाई आपका four x, four x equals to seven Y. ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? आपके क्या आ चुका है, four x equals to seven Y, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया ये क्वेश्चन, यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अब मैं पेज ले रहा हूँ एक एक्स्ट्रा, ठीक है, समझने की कोशिश करना, इजी है क्वेश्चन, कुछ भी नहीं क्वेश्चन में, ठीक है। आपका क्या आ गया भाई, फोर एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया आपका सेवन वाई। अगर मैं इन दोनों का फ्रैक्शन लूँ तो कितना आ जाएगा, सात अपॉन कितना आ गया आपका चार, आ, ओके कितना आ गया मेरे भाई ये चार। अगर मैं इन दोनों का रेशियो देखूं तो कितना आएगा, एक्स, एक्स रेशियो वाई कितना आया आपका, सात से कितना आया आपका चार आया, ठीक है। आपको पता है कि आपकी जो ए और बी की इनकम क्या था, इनकम का कितना था टू रेशियो टू एक्स और ये कितना था फाइव एक्स, ठीक है। और जो एक्सपेंडिचर का रेशियो था वो कितना था फाइव एक्स, ये आपका एक्सपेंडिचर है, और ये कितना है आपका थ्री वाई। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? आपसे क्या पूछ रहा है, सेविंग का रेशियो पूछ रहा है क्वेश्चन में। क्या पूछ रहा है, सेविंग का रेशियो पूछ रहा है, ठीक है। सेविंग क्या होगी आपकी, सेविंग क्या होगी आपको पता है, इनकम is equals to क्या होता है आपका एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होती है। तो सेविंग is equals to क्या होती है आपकी, इनकम माइनस क्या होता है एक्सपेंडिचर होता है, ये होगा। तो मतलब जो आपका ए है, ए है उसकी वैल्यू क्या बनेगी, टू एक्स माइनस, उसकी सेविंग क्या बनेगी, two x minus three Y बनेगी। यहाँ पे बस वैल्यू पुट करो, ठीक है। टू एक्स, एक्स कितना है आपका सेवन है, टू से इंटू करोगे एक्स को, मतलब सेवन को इंटू करोगे टू से तो कितना आएगा आपका फोर्टीन आएगा, ठीक है, माइनस थ्री वाई, वाई की वैल्यू कितनी है फोर, थ्री इंटू वाई करोगे तो कितना आएगा आपका मेरे भाई, कितना आएगा ट्वेल्व आएगा। तो यहाँ से कितना है आपका सेविंग कितनी आई आपकी टू आई। बी की बात करें, बी की सेविंग का डिफरेंस देखें, ठीक है, बी की सेविंग देखें फाइव एक्स मतलब फाइव इंटू सेवन करोगे मतलब ये कितना है five x minus five Y है, ठीक है। तो आप क्या करो फाइव कॉमन ले लो, एक्स माइनस वाई कर दो, एक्स माइनस वाई करोगे तो कितना आ जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना है तीन, तो फाइव इंटू थ्री कितना हो गया आपका मेरे भाई, कितना हो गया फिफ्टीन। आपसे क्या पूछा था, ए और बी की सेविंग का रेशो पूछा था, ए और बी की सेविंग का रेशो पूछा था, मतलब ये कितना हो गया टू रेशो कितना हो गया आपका फाइव हो गया, कितना आ गया टू रेशो फिफ्टीन आ गया, सॉरी। ये आपका क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा और बहुत प्यारा क्वेश्चन था ये, one of the best question था ये, CGL 2020 में आया हुआ, ठीक है। अभी एक और क्वेश्चन आएगा, वो भी बहुत अच्छा था। बस दो क्वेश्चन थे CGL में 2020 में जो मेरे को टफ लगे, उसके अलावा कुछ भी नहीं था, ठीक है। ये रहा शायद वही क्वेश्चन है जिसकी बात कर रहा हूँ आपको, ठीक है। क्योंकि इसमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ रही है, थोड़ा सा आपको एफर्ट देना पड़ रहा है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बाद में कराते हैं, ठीक है। इसको देखो, in an examination in which the full marks were 500, A scored 25% more than B, B scored 60% more marks than C, C scored 20% less marks than D. If A scored 80% marks, then the percentage of marks obtained by D. ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करना, जैसा जैसा क्वेश्चन में बोल रखा है वैसे वैसे करो। टोटल मार्क्स कितने थे एग्जाम के? 500 थे। आपको क्या बोल रहा है भाई, A ratio A ratio B की बात कर रहा है आपका। पहले क्या बोल रहा है, A scored 25% more marks than B. 25% more का मतलब कितना होता है, 25% का मतलब कितना होता है मेरे भाई, आप बोलोगे 25% का मतलब होता है 1/4। मतलब आपका जो बंदा था कौन, A score 25% more marks, तो ये क्या है, बी के नंबर है। अब बी से ए क्या है, इससे 25% मोर, मतलब ये एक ज़्यादा स्कोर कर रहा है। अगर आपका बी कितना स्कोर कर रहा है, 4 स्कोर कर रहा है, तो आपका ए कितना स्कोर कर रहा होगा, 5 स्कोर कर रहा होगा। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आपका कि B scored 60% more marks than C, ठीक है। बी और सी की बात करते हैं अपन, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, B scored 60% more marks than C. 60% का मतलब कितना होता है, आप बोलोगे 3/5। अगर आपका जो बंदा है सी वो 5 नंबर स्कोर कर रहा है, तो इससे 60% ज़्यादा कौन स्कोर कर रहा है आपका, बी स्कोर कर रहा है। यही तो बोल रहा है वो कि B score 60% more marks than C. फिर क्या बोल रहा है, C scored 20% less marks than D. क्या बोल रहा है, जो आपका सी है वो जो डी बंदा है उससे कितना कम स्कोर कर रहा है, 20% लेस कर रहा है। 20% का मतलब होता है 1/5 होता है, कितना होता है 1/5। अगर डी कितना है आपका 5 है, तो सी कितना रहा होगा आपका, 4 रहा होगा। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। ये चीज़ आपको गिवन थी, इस तरीके से रेशो आपको गिवन है, अब इसको सॉल्व कर लो, कुछ भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बहुत ईजी चीज़ हो गई। आपको यहाँ पे क्या निकालना है, ए क्या निकालना है आपको, A ratio D ratio, A ratio B ratio C ratio D निकालना है, ठीक है। तो ये कितना है आपका 5 से 4 है, ठीक है। ये कितना है आपका 8 से 5 है, ठीक है। और सी रेशियो डी कितना है आपका, ये कितना है 5 से 4 है। इस तरीके से आराम से निकाल लो इसको, ठीक है। ये कितना हो गया, देखो ये कितना हो गया, ट्वेंटी और ये कितना हो गया आपका? वन सिक्सटी हो गया। कितना हो गया? वन सिक्सटी ये कितना हो गया? सिक्सटीन सिक्सटीन एट ज़ा कितना होता है आपका? आप बोलोगे कितना होता है? वन ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। फिर इसकी बात करते हैं अपन, ये कितना हो गया? पचम पच्चीस, तो ये कितना हो गया आपका? सौ हो गया। और इसकी बात करते हैं, देखो इस तरीके से निकाला है मैंने, सी किस तरीके से निकाला है, इसको इससे मल्टीप्लाई करा, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। बी कैसे निकाला मैंने, फोर को एट से मल्टीप्लाई करा, एट को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। फिर क्या निकालना है आपको, फोर को फाइव से, अब डी निकालना है तो फोर को क्या करोगे, फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, फाइव को इससे मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। ओके, फोर फोर सिक्सटीन फाइव एटी आएगा यहाँ पे, यहाँ पे कितना आएगा आपका, एटी आएगा। कितना आएगा, फोर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव कितना होता है आपका, एटी होता है, ठीक है। और ये कितना हो चुका है आपका, हंड्रेड हो चुका है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, if A scored eighty percent marks then percentage of marks obtained by D. देखो यहाँ पे अगर ए और मैं किसका रेशियो देखूं, डी की देखूं, तो आप क्या बोलोगे, ए और डी, ए और डी की मैं बात करूं, ठीक है, ये रहा आपका D, A ratio D. A कितना है अगर आपका 160 है तो डी कितना है आपका 100 है। वो बोल रहा है कि भाई ए ने आपका 160 नहीं, कितना स्कोर करा है, 80% स्कोर करा है। कितना स्कोर करा है, 80% स्कोर करा है, मतलब 60 का हाफ परसेंट उसने स्कोर करा है। तो डी ने भी तो भाई अपने आप का हाफ परसेंट स्कोर करा होगा, मतलब 50% मार्क्स तो डी जो है आपका डी उसने स्कोर करे होंगे कि नहीं करे होंगे, आप बोलोगे बिल्कुल। और आपका ऑप्शन डी क्या हो गया है, बिल्कुल अच्छी तरीके से सही हो गया है। तो आपका डी क्या है, आंसर है, मतलब आपका जो डी बंदा है उसने 50% मार्क्स ही स्कोर करे हैं। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ये था क्वेश्चन, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये भी, ठीक है। और ये लग रहा है आपको कि टाइम लगेगा, टाइम नहीं लगेगा, जब आप इस पर प्रैक्टिस करोगे ना बहुत तेज़ी से कर लोगे चीज़ों को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, A and B spend sixty percent and seventy five percent of their incomes, ठीक है, respectively, if the saving of A is okay. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मैंने बोलता ना जो दूसरा क्वेश्चन है जो बेस्ट है, बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वो ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ये वाला बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करना। क्या बोल रहा है, A and B spent, A and B spend sixty percent and seventy five percent of their incomes, ठीक है भाई। ए अपने आप का कितना स्पेंड कर रहा है, साठ परसेंट स्पेंड कर रहा है, तो सेव कितना कर रहा है, सेविंग देखनी है अपन को, सेविंग भाई ए कितना सेव कर रहा है, सेविंग देखनी है ए की। आप बोलोगे साठ परसेंट स्पेंड कर रहा है तो चालीस परसेंट क्या कर रहा है आपका ए बचा रहा है। इतनी चीज़ समझ में आ गई। फिर जो बी बंदा है आपका कौन, बी, उसकी सेविंग की बात करो तो पचहत्तर परसेंट वो क्या कर रहा है, स्पेंड कर रहा है, खर्च कर रहा है, तो बच कितना रहा है आपका, पच्चीस परसेंट क्या कर रहा है वो बचा रहा है। इतनी चीज़ मेरे को समझ में आती है। फिर क्या बोल रहा है, if the saving of A are twenty percent more than that of B, मतलब जो सेविंग है ए की, देख forty percent of A जो है सेविंग है जो ए की, वो क्या है, ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है। ट्वेंटी परसेंट क्या है, ज़्यादा है किससे, बी की इनकम, बी की, ए, क्या बोलते हैं, सेविंग से। मतलब बी की सेविंग कितनी है, बी की सेविंग कितनी है, बी की सेविंग कितनी है आपकी, B into twenty five percent है। इस सेविंग से जो ये चीज़ है वो क्या है, ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, ये बताओ, ठीक है, समझ में आई कि नहीं आई ये बताओ ये चीज़। अब क्या बोल रहा है, अब जो लाइन है बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत प्यारी लाइन है, समझने की कोशिश करना क्या है। अगर ये चीज़ समझ गए आप तो बहुत ईजीली कर लोगे, वरना समझ में नहीं आएगी। बस यही चीज़ समझने की है इसमें, इस लाइन में, इस क्वेश्चन में सिर्फ एक लाइन समझने की है। ये बोल रहा है कि if the saving of A is twenty percent more than that of B, B से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है किसकी सेविंग, किसकी सेविंग, ए की, ठीक है। अगर मैं बी की इन, अ, क्या बोलते हैं सेविंग को भी बीस परसेंट बढ़ा दूं, मतलब क्या बोलना चाह रहा हूं कि फोर्टी परसेंट ऑफ ए, ठीक है, इक्वल हो जाएगा आपका। अगर मैं यहाँ पे इसको बी को बढ़ा दूं, कितना बढ़ा दूं, बी का ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका वो है सेविंग है, कितना बढ़ा दूं, ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दूं, मतलब कितना कर दूंगा, एक सौ बीस परसेंट कर दूंगा। अरे भाई अपने आप में सौ परसेंट थी, आपको बीस परसेंट बढ़ाना है, सौ का बीस परसेंट बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। अब देखो इस परसेंट से ये परसेंट कट गया, इस चालीस से ये कितना जाएगा, एक सौ बीस तीन टाइम जाएगा, ठीक है, मेरी बात समझ में आई। तो यहाँ पे कितना रह गया, सिर्फ आपका ए रह गया, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका B into seventy five percent हो जाएगा मेरे भाई, आपका कितना हो जाएगा, B into seventy five percent हो जाएगा। तो ए अपॉन बी जो यहाँ पे आपका जो रेशो आ जाएगा ए की और बी की इनकम का, वो कितना आ जाएगा, A upon B equal to seventy five percent का मतलब कितना होता है, तीन अपॉन चार होता है। कितना हो गया आपका यहाँ पे, तीन अपॉन चार, मतलब ए की इनकम अगर तीन रही होगी तो भाई बी की इनकम कितनी रही होगी आपकी, चार रही होगी। मतलब क्या बोलना चाह रहा है क्वेश्चन में आपको यहाँ पे कि तो ए की आय बी की आय का, बी की आय से कितने प्रतिशत कम है, कितने कम है, आप बोलोगे एक यूनिट कम है। किससे बोल रहा है, बी की आय से पूछ रहा है, तो बी की आय कितनी है यहाँ पे, चार है, इंटू कितना करोगे आपका, सौ करोगे, इस चार से इसको काटोगे तो कितना आएगा आपका, पच्चीस प्रतिशत आएगा। कितना आएगा, पच्चीस प्रतिशत। यही था क्वेश्चन, बहुत ईजी क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन को मैं दोबारा समझाना चाहूँगा, ठीक है, समझने की कोशिश करना। क्या बोल रहा भाई आपका, ए जो है साठ परसेंट खर्च करता है तो ए बचाता कितना है अपनी सैलरी का, ए की इनकम है ना ये, ए, ए, ए को अपन मान रहे हैं, ए की इनकम को ए मान रहे हैं, ठीक है। ए खर्च कितना करता है, साठ परसेंट करता है, तो बचाता कितना है, चालीस परसेंट बचाता है। कितना बचाता है, चालीस परसेंट। एक सेकंड वेट करना। देखो अब क्या बोल रहा हूं कि जो ए है वो अपनी इनकम का साठ परसेंट खर्च कर देता है, तो कितना बचाता है वो, चालीस परसेंट बचाता है अपनी इनकम का। और जो आपका बी बंदा है, कौन, बी, वो क्या कर रहा है, अपनी सैलरी का पिचहत्तर परसेंट खर्च कर रहा है, तो बचाता कितना है वो अपनी इनकम का, बी की इनकम मैंने बी मानी तो उसका कितना बचा रहा है वो, पच्चीस परसेंट बचा रहा है। इतनी चीज समझ में आई कि नहीं आई?
वो ऐसे बोलना चाह रहा है बंदा कि जो ए है मेरा वो बी से 20% ज़्यादा कमाता है, ज़्यादा उसकी इनकम है, ज़्यादा क्या बोलना चाह रहा है यहाँ पे ये क्या है, if B saving 20% ज़्यादा है, मतलब जो ए की सेविंग है बी से 20% ज़्यादा है, ये बोलना चाह रहा है, ठीक है। अगर मैं बी को 20% बढ़ा दूं तो क्या वो ए की जो वो है सेविंग उसके बराबर आ जाएगी? आप बोलोगे बिल्कुल आ जाएगी। तो बी का 20% बढ़ाऊंगा, इस पूरे का मैं 20% बढ़ाऊंगा तो कितना हो जाएगा ये अपने आप में 120% हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? आप बोलोगे बिल्कुल हो जाएगा। ये अपने आप में 100% तो होगी, ये तो 100% होगी, तो 20% बढ़ाना तो कितना हो जाएगा, 120% हो जाएगी अपने आप की। फिर ये चीज़ क्या आ जाएगी अपने आप में बराबर आ जाएगी। अब देखो ये 40% से इसको काटोगे तो यहाँ पे ये परसेंट से परसेंट कट गया, 40 से कितनी बार में कट गया, 3 बार में कट गया। जब 3 इससे इंटू करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, ये 3 भी आ जाएगा, ओके ओके ओके, 75 आएगा डायरेक्ट यहाँ। ये कितना आ जाएगा आपका b into seventy five percent आ जाएगा। इतनी चीज़ समझ में आई। और इक्वल्स टू क्या चल रहा है आपका, ए चल रहा है, तो ये A upon B, A upon B कितना आ जाएगा मेरे भाई आपका 75% हो गया। ये 75% का मतलब कितना होता है आपका तीन अपॉन चार होता है। ये ए क्या मानी थी अपन ने, ए की इनकम मानी थी, बी क्या मानी थी अपन ने, बी की इनकम मानी थी। तो ए की इनकम कितनी आ चुकी है आपकी, 3 आ चुकी है, बी की इनकम कितनी आ चुकी है आपकी, 4 आ चुकी है। अगर ए रेशियो में बी देखूं तो ये कितना आ रहा है आपका, 3 से 4 आ रहा है। और ए की इनकम बी की इनकम से कितना कम है, 1 यूनिट कम है, कितने पे कम है, बी पे 4 इंटू 100 करोगे तो कितना आ जाएगा मेरे भाई आपका 25%। और ये क्या हो चुका है आपका answer. One of the best question था ये भी, cgl 2020 में आया हुआ, ठीक है। देखो अब आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, the price of sugar is increase by 20%। अब समझने की कोशिश करना, by what percent must one cut down on the consumption so sugar, क्या बोल रहा है, so that no extra amount has to be incurred on sugar. मतलब यहाँ पे आपको एक्सपेंडिचर कांस्टेंट रखना है। क्या बोल रहा है, चीनी की कीमत 20% बढ़ जाती है। कीमत कितनी बढ़ गई, 20% बढ़ गई। व्यक्ति को चीनी की खपत में कितने परसेंट की कटौती करनी चाहिए ताकि चीनी पर जरा भी अतिरिक्त खर्च, राशि का खर्चा ना हो। मतलब चीनी पर पहले जितना आप खर्च कर रहे थे टोटल, आज भी आपको उतना ही खर्च करना है टोटल, ठीक है मेरे भाई। समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी क्वेश्चन था। देखो 20% बढ़ रही है, मतलब प्राइस कितनी थी आपकी, 100 थी, 100 से कितना बढ़ गया आपकी, कितनी हो गई प्राइस, 120 हो गई। ये क्या थी price, price into consumption is equals to क्या होता है आपका एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर यहाँ पे आपको कांस्टेंट रखना है, तो आपका कंजम्पशन का जो रेशियो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्राइस के जस्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा, प्राइस के रेशो के जस्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पे कंजम्पशन का रेशियो जो आ जाएगा कितना आ जाएगा, 120 से कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। मतलब यहाँ पे उसने उसका शुरुआत में कंज्यूम कितना करा था, वो 120 कर रहा था, अब कितना कर रहा है वो 100 यूनिट कंज्यूम कर रहा है। मतलब 20 का डिफरेंस आया यहाँ पे, और कितने पे आया, 120 पे आया। इंटू क्या करोगे, 100 निकालोगे तो 20 से एक, 120 को काटोगे तो कितना आएगा यहाँ पे, 1/6, और 1/6 का मतलब होता है आपका sixteen two by three percent. कितना होता है, sixteen two by three percent. ठीक है, हो चुका है आपका आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, इन अ स्कूल 4%, समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन भी देखना, 960 है, ये कितना है आपका 1000 है, ये कितना है आपका 878 है और ये कितना है 1200 है, ठीक है। सब कुछ देखना है इस क्वेश्चन में, पढ़ना। क्या बोल रहा है, in a school 4% of the student did not appear for the annual exam. अगर मैं मानता हूँ आपकी स्कूल में 1000 बच्चे थे, एक बार के लिए इसमें ऑप्शन में भी 1000 दे दिया, मैं अगर मानता हूँ 1000 बच्चे थे, क्योंकि 1000 से मेरे को कैलकुलेट करना बहुत ईजी हो जाएगा चीज़ों को। दो तरीकों से समझाऊँगा, दोनों समझना। अगर आपकी स्कूल में कितने थे, 1000 बच्चे थे, 1000 में से 4% बच्चे आए नहीं आपके स्कूल में, मतलब क्या हुआ, 4% बच्चे नहीं आए, तो आए कितने, आप बोलोगे 96 बच्चों क्या आए, आए, ठीक है, नाइन सिक्स सॉरी हज़ार का कितना 4% कितना होगा, आप बोलोगे 40, और 96% कितना होगा, 960 होगा, ठीक है। अब क्या बोला, 10% of the student who appeared for the exam could not pass the exam, मतलब 960 में से 960 का 10%, 960 का 10% जो बच्चे हैं वो क्या हो गए, फेल हो गए। 960 का 10% मतलब कितना है आपका, 96 आया है। कितने बच्चे फेल हो गए, ये बच्चे क्या हो गए आपके, फेल हो गए, ठीक है, समझ में आया। अब 960 में से 96 कट कर दोगे आप तो यहाँ पे कितना बचेगा आपका, ठीक है, कितना बचेगा, आप बोलोगे 96 में से 100 कम कर देता हूँ मैं तो कितना आ जाएगा 860, और 860 में प्लस 4 कर देता हूँ तो कितना आ जाएगा 864। मतलब ये जो बच्चे थे, ये जो बच्चे थे ये क्या हुए हैं आपके पास हुए हैं। अब आगे पढ़ो, out of the remaining student fifty percent fifty percent got distinction marks and four three two student pass the exam. इसमें से भी जो 50% स्टूडेंट्स हैं उनको क्या लगी है, डिस्टिंक्शन लगी है, ठीक है। इसका 50% मतलब हाफ करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, 432 आ जाएगा। कितने स्टूडेंट्स आ गए, 432 स्टूडेंट्स आ गए। इनको क्या लगी है, डी लगी है, पता होगा ना डी क्या होती है, डी लगी है इनको, ठीक है, डिस्टिंक्शन लगी है इनको एग्जाम में। तो अब बच्चे कितने आपके स्टूडेंट्स, आप बोलोगे कितने बच गए, 432 ही बचे होंगे आपके स्टूडेंट्स, ठीक है। और क्या बोल रहा है, passed the exam and could not got distinction marks, इनको क्या है, डिस्टिंक्शन मार्क्स नहीं लगी, इनको क्या है, डी नहीं लगी। इतनी चीज़ समझ में आ गई। और आपको क्वेश्चन में भी ये कितना दे रखा है, थ्री फोर थ्री टू, यहाँ पे भी कितना दे रखा है, 432 दे रखा है। मतलब आपको ये जो वैल्यू थी ये किसके बराबर है, 432 के बराबर ही है, मतलब एक यूनिट आपके एक के बराबर ही है। देखो क्या पूछ रहा था, total number of students in the exam, मतलब आप देख सकते हो कि मैंने 1000 माने थे स्टूडेंट्स, तो ये 432 स्टूडेंट्स वो है जिनको डी नहीं लगी। और क्वेश्चन में भी आपको यही दे रखा है कि 432 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको डी नहीं लगी। तो आपके स्टूडेंट्स कितने रहे होंगे शुरुआत में, आप बोलोगे 1000 स्टूडेंट्स ही रहे होंगे। कितने स्टूडेंट्स रहे होंगे आपके, 1000 स्टूडेंट्स ही रहे होंगे। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना, इसको मैं बेसिक से करा देता हूँ, ठीक है, बेसिक्स नहीं एक और तरीका बताता हूँ, उस तरीके से समझने की कोशिश करना, ठीक है। ये नोट डाउन कर लेना, पॉज करके नोट डाउन कर लेना, दूसरे तरीके से समझा रहा हूँ, समझना। देखो आपको क्या मानना है, आपको नहीं पता कि कितने स्टूडेंट्स थे, मैंने माना एक्स स्टूडेंट्स थे, कितने थे, एक्स स्टूडेंट्स, ठीक है। 4% जो बच्चे थे वो नहीं आए, तो आए कितने, आप बोलोगे 96% बच्चे आए। 96% का मतलब कितना हुआ, 96 अपॉन हंड्रेड। फिर इसमें से भी ये बच्चे क्या हैं, आए हैं। अब इसमें से भी वो बोल रहा है कि 10% of the students appeared in the exam could not pass, मतलब इसमें से 10% बच्चे फेल हो गए, तो पास कितने हुए, आप बोलोगे 90% बच्चे इसमें से क्या हुए हैं, पास हुए हैं। तो 90 अपॉन कितना आ गया मेरे दोस्त, 100 आ गया। इतनी चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। फिर इतने बच्चों में से भी वो बोल रहा है कि 50% बच्चों को डिस्टिंक्शन लगी है, मतलब इन पूरे बच्चों में से 50% बच्चे ऐसे हैं जिनको डी लगी है, ठीक है, और 50% बच्चे ऐसे रहे होंगे फिर जिनको डी नहीं लगी, और वो क्या है, कितने बच्चों के बराबर है, इसके बराबर है। ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? मतलब एक्स मेरे पास स्टूडेंट थे, एक्स में से 4% बच्चे नहीं आए, तो आए कितने, 96% हो गए बच्चे। फिर इन बच्चों में से भी 90% बच्चों के क्या हुए हैं, पास हुए हैं, और इनमें से भी 50% बच्चे जो रहे हैं जिनकी डी नहीं लगी, और वो कितने बच्चे हैं, 432 बच्चे हैं। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? यहाँ से इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है। इधर से एक जीरो से ये एक जीरो कट जाएगा, ठीक है। इससे इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, ये आपका 4 8 आ जाएगा, ठीक है। इससे इसको काटोगे, काट दो इसको, कट जाएगा, कितनी बार में कटेगा, ये 9 बार में कट गया, इस 9 से ये 9 कट गया, तो x की जो वैल्यू आ गई यहाँ पे देखो 100 बच गया और एक जीरो ये रहा, तो कितनी आ जाएगी आपकी x की वैल्यू, 1000 आ जाएगी, ठीक है। ये दोनों तरीके थे, दोनों में से आपको जो बेस्ट लगे उससे कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। एक शहर की आबादी पहले से 30% बढ़ जाती है तथा अगले वर्ष 15% कम हो गई। यदि वर्तमान आबादी ग्यारह सौ ग्यारह हज़ार पचास है तो दो वर्ष पहले कितनी आबादी थी? ठीक है भाई, क्या बोल रहा है, ये आपका फर्स्ट ईयर हो गया, ये आपका सेकंड ईयर हो गया, ठीक है। इधर तो बढ़ रही है आपकी 30% बढ़ रही है आबादी, और इधर कितनी हो रही है, 15% कम हो रही है आपकी आबादी, यही बोल रहा है ये, ठीक है। 30% बढ़ रही है, 30% का मतलब होता है आपका तीन अपॉन दस, मतलब अगर आपकी शुरुआत में कितनी थी आबादी, 10 थी, 10 पे 30% बढ़ी, मतलब 10 से कितना हो गई आपकी, 13 हो गई आबादी अब, ठीक है। इतनी चीज़ समझ में आई। फिर बोल रहा है कि सेकंड ईयर में उसकी 15% कम हो गई, 15% का मतलब कितना होता है मेरे भाई, तीन अपॉन बीस होता है। अगर शुरुआत में आपकी आबादी कितनी रही थी, 20 रही थी, कितनी रही थी, 20 रही थी, शुरुआत में कितनी थी आपकी आबादी, 20 थी, समझ में आया। अब 20 का 15% निकालोगे तो कितना आएगा, 3 आएगा, ठीक है, कितना आएगा, 3 आएगा। तो कितने हो गई अब उसकी आबादी, 20 से कम होकर के कितनी रह गई, 17 रह गई। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? तो यहाँ पे तो ये आ गया 200 आ गया है, और ये कितना आ गया आपका, 221 आ जाएगा, ठीक है। देखो 17, 170 और 51 ऐड करोगे उसमें 70 में 30 और 20 21 आ जाएगा, ठीक है, इतना आ गया। अब जो ये है ना, ये इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू आपको किसके बराबर दे रखी है, 11050 के बराबर दे रखी है। अगर मैं इसको 50 से इंटू कर दूंगा, किससे, 50 से इंटू कर दूंगा, तो आपका ये आ जाएगा। कितना गुना है ये इसका, 50 गुना है, मतलब इसका ये कितना गुना है, 50 गुना है। तो आपकी दो साल पहले भी कितनी आबादी रही होगी, अपने आप की 50 गुना रही होगी, मतलब 200 का 50 गुना करोगे तो कितना आ जाएगा, 10,000 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 10,000। तो आपका ऑप्शन क्या है, ए बिल्कुल अच्छी तरीके से सही है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, समझना है क्वेश्चन को, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, इन एन एग्जाम, एग्जामिनेशन वाले क्वेश्चन है, ठीक है, पासिंग मार्क्स, मिनिमम मार्क्स वाला क्वेश्चन है, उस पैटर्न से है। क्या बोल रहा है, in an exam Anita score 31% marks and failed by 16%, Sunita scored 40% marks and obtain 56% more than those required those required to pass, find the minimum marks required to pass. Marks निकालने हैं आपको, समझने की कोशिश करना। आपकी क्या है, अनीता है एक बंदी, उसके क्या है 31% मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, और वो फेल कितने नंबरों से हो रही है, 16%, 16 नंबरों से फेल हो रही है। अगर इस 31% में, अगर इस 31% में मैं 16 नंबर ऐड कर दूं, अगर इस 31% में 16 नंबर का परसेंट निकाल के मैं ऐड कर दूं, तो आप बोलोगे कि वो क्या हो जाएगा, बंदा पास हो जाएगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं पासिंग नंबर होंगे, वो क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा, ठीक है। दूसरी तरफ है आपकी सुनीता, ठीक है भाई, वो क्या कर रही है, 40% नंबर लेकर के आ रही है, ठीक है, 40% नंबर लेकर के आ रही है, और वो क्या हो रही है, पासिंग नंबर, जो ये पासिंग नंबर है ना, इससे 56 नंबर ज़्यादा लेकर के आ रही है। मतलब अगर इसमें फोर्टी, 40% में से 56 मार्क्स कम कर दूं तो आपका पासिंग मार्क्स आ जाएगा। इतनी चीज़ समझ में आ गई। कल मैंने समझाया था आपको परसेंट का तो डिफरेंस लेते हैं, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 9%, ठीक है। और जो ये चीज़ है इन दोनों का क्या लेते हैं, एडिशन लेते हैं, तो छप्पन प्लस सोलह कितना आ जाएगा आपका, बहत्तर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बहत्तर मार्क्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बहत्तर मार्क्स। मतलब 9% किसके बराबर है, बहत्तर मार्क्स के। तो सोलह, सोलह मार्क्स चाहिए ना अपन को, तो ये देखो 16 मार्क्स, क्योंकि 31 में मैं 16 मार्क्स का परसेंट में ऐड कर दूंगा, तो यहाँ से इसको काटो, एक मार्क की, एक परसेंट की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी आपकी, 8 मार्क आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, 8 मार्क्स आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, 8 मार्क्स। तो आप बोलोगे कि 2% की जो वैल्यू है आपकी वो कितनी आ जाएगी, 16 मार्क्स आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, 16 मार्क्स आ जाएगी, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? तो 16 मार्क्स की जगह 16 मार्क्स का मतलब कितना है आपका, 2% है। 16 मार्क्स का मतलब कितना है आपका, 2% है। तो 31 में मैं ये 2% ऐड कर दूंगा तो कितना बन जाएगा आपका, 33%। और ये जो 33% है ये क्या है आपका, पास परसेंट है। ये क्या है आपका, पास परसेंट, ठीक है। समझ में आया? अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना कि जो आपका 1% है वो किसके बराबर है, 8 मार्क्स के बराबर है। तो 100% किसके बराबर आ जाएगा, आप बोलोगे 100% किसके बराबर आ जाएगा, 800 मार्क्स के बराबर आ जाएगा। किसके बराबर आ जाएगा, 800 मार्क्स के बराबर आ जाएगा। अब आपको क्या निकालना है, पास परसेंट निकालना है, और पास परसेंट कितना है आपका, 33% है। तो क्या करोगे आप, 800 का कितना निकालोगे, 33% निकालोगे। तो 800 का 33% निकालोगे तो कितना आ जाएगा, नीचे 0 0 आ जाएगा, 0 0 से 0 0 कट गया। 33 इंटू आपको क्या करना है, 8 करना है। अब मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना, ऑप्शन ए कट गया, बी कट गया, सी कट गया, ऑप्शन डी कितना है आपका, करेक्ट आंसर है 246। 33 को 8 से इंटू करोगे तो कितना आएगा आपका, 264 आएगा, सॉरी कितना आएगा, 264 आएगा। ये था क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन था, आपने तीनों ऑप्शन उड़ा दिए।
आपका ऑप्शन वो बच गया है, समझ रहे हो। मैंने एट, एट को 33 से मल्टीप्लाई नहीं करा है, आपको ये टाइम भी वहाँ पे पेपर में बचाना है, 8 को 33 से मल्टीप्लाई नहीं करना है। समझ में आई कि नहीं आई चीज़? आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन खुद से करना, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन देखो, by what number must the given number be multiply to increase the number by 25। ये x है, एक नंबर है कोई, इसको मैं किस चीज से मल्टीप्लाई करूं कि ये x जो है अपने आप का कितना इंक्रीज हो जाए, x अपने आप का कितना हो जाए, 25% इंक्रीज हो जाए, मतलब x अपने आप का कितना हो जाए, 125% हो जाए, ठीक है। x इंटू एक सौ पच्चीस परसेंट का मतलब होता है पाँच बटा चार, ये कितना x इंटू इसको यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करूँ। देखो अगर मेरे को ये और ये दोनों इक्वेशन है इनको सेटिस्फाई करना है तो मेरे को यहाँ पे भी किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पाँच अपॉन चार से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आपका ऑप्शन क्या है, बिल्कुल अच्छी तरीके से सी सही है। आगे बढ़ते हैं, Ravi score 72% marks in examination, if these are 360 marks then the maximum marks. Ravi ने 72% जो मार्क्स है वो स्कोर करे हैं, ठीक है, और ये जो 72% मार्क्स है ना ये बराबर है किसके, 360 मार्क्स के, ठीक है। 72% किसके बराबर है, 360 के। तो यहाँ से जो आपका 1% आएगा वो किसके बराबर आएगा, 5 के। तो मतलब 100% जो मैक्सिमम मार्क्स आएंगे वो कितना आ जाएगा आपका, 500। कितना आ जाएगा, 500। ऑप्शन ए क्या है आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब सिर्फ आपका एक क्वेश्चन बचा है, सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है, उसको करेंगे और लेक्चर को यहीं खत्म करेंगे। दो तीन जो मैंने क्वेश्चन छुड़वाए हैं वो आपको करने हैं। ये रहा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, समझना। देखो क्या बोल रहा है, ए बी तथा सी अपने वेतन का 8%, 7% तथा 9% भाग एक पूर्णाय ट्रस्ट, पूर्ण क्या बोल रहे हैं, पुण्याय, पुण्यार्थ, पुण्यार्थ ट्रस्ट में दान कर देते हैं, ठीक है। ए और बी के वेतन समान है तथा उनके दाम में 259 रुपये का अंतर है, ठीक है। ए और बी का कुल दान सी के दान के 1185 रुपये अधिक है। ए और सी का कुल दान ए बी सी, क्या बोल रहा है, ए और सी का कुल दान A B C, A B तथा सी के कुल वेतन का कितना प्रतिशत है, ठीक है। समझने की कोशिश करना। आपको क्या बोल रहा है, ए आपका बंदा है बी और आपका बंदा है सी, ये क्या कर रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं। कितना डोनेट कर रहा है ये, अपना आपका 8% डोनेट कर रहा है। ये कितना डोनेट कर रहा है, अपना आपका 7% डोनेट कर रहा है, और ये कितना कर रहा है, आपका 9% डोनेट कर रहा है। क्या कर रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं अपनी इनकम में से ही, इनकम में से डोनेट करेंगे या अपने ट्रस्ट को एक डोनेट कर रहे हैं इतना इतना, ठीक है। ए और बी के वेतन समान है, मतलब जो आपका ए है और जो आपका बी है उनकी जो इनकम है वो क्या है भाई आपकी सेम है। क्या है वो आपकी सेम है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई? समझ में आ गई, अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, अगर इनकी इनकम सेम है तो ए अपने आप का कितना खर्च कर रहा है, आप बोलोगे आठ परसेंट खर्च कर रहा है डोनेशन में, और जो ये बंदा है अपने आप का कितना डोनेशन कर रहा है, सात परसेंट डोनेट कर रहा है अपनी इनकम से, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ए और बी के वेतन समान है तथा उनके दान में कितना अंतर है, टू फिफ्टी नाइन रुपीज़ का अंतर है। ये आठ परसेंट डोनेट कर रहा है अपनी इनकम का और ये भी बंदा जो है सात परसेंट डोनेट कर रहा है, तो इसकी इनकम और इसकी इनकम सेम है। ये आठ परसेंट डोनेट कर रहा है उसी चीज़ का, ये भी अपनी उसी इनकम का आठ परसेंट डोनेट कर रहा है। तो मतलब जो एक परसेंट है, यहाँ से कितना है एक परसेंट, उसकी इनकम एक परसेंट का मतलब कितना है आपका टू फिफ्टी नाइन आया। एक परसेंट का मतलब कितना है आपका टू फिफ्टी नाइन आया। तो आप बोलोगे हंड्रेड परसेंट का मतलब कितना आ जाएगा आपका, कितना आ जाएगा टू फाइव नाइन जीरो जीरो आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया आपका हंड्रेड परसेंट का मतलब, मतलब ए और बी की इनकम जो आई, ए और बी की इनकम जो आई आपकी, क्या ए और बी की इनकम जो आई है आपकी वो कितनी आ चुकी है टू फाइव नाइन जीरो जीरो आ चुकी है। कितनी आ चुकी है टू फाइव नाइन जीरो जीरो, इतनी आ चुकी है। समझ में आया कि नहीं आया? आप बोलोगे बिल्कुल समझ में आया। अब क्या बोल रहा है, ए और बी का कुल दान सी के दान से कितना ज्यादा है, वन वन एट फाइव रुपए अधिक है। समझने की कोशिश करना आप, ये ऐसे बोलना चाह रहा है कि ए प्लस बी दोनों जो दान कर रहे हैं वो सी के दान से कितना ज़्यादा है, one one eight five rupees ज़्यादा है, ठीक है। अब देखो two five nine zero zero A plus B दोनों मिलाकर के कितना दान कर रहे हैं, ये आठ परसेंट कर रहा है, ये कितना कर रहा है सात परसेंट कर रहा है, तो इसे कितना डोनेट कर रहे हैं ये दोनों पंद्रह परसेंट डोनेट कर रहे हैं, ठीक है। ये कितना हो गया दो जीरो से दो जीरो कट गया, ठीक है। पंद्रह परसेंट निकालोगे इसका तो कितना आ जाएगा टू फाइव नाइन जीरो, ठीक है, इतना आ गया। और इसमें पंद्रह कितना आ जाएगा पैंतालीस, और ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, और ये कितना हो जाएगा दस बारह, तो ये कितना आ गया आपका पाँच, ये कितना आ गया आपका अट्ठारह, ये कितना आ गया आपका आठ, और ये कितना आ गया आपका तीन। तो इन दोनों का जो डोनेशन आया दोनों का मिला करके वो कितना आया थ्री एट फाइव फाइव। तो ये कितना है आपका ए प्लस बी कितना है, डोनेशन कितना है आपका थ्री एट एट फाइव आया। यहाँ से आपको क्या निकालना है, सी का दान निकालना है क्योंकि डिफरेंस दे रखा है। ये इधर आएगा इससे कट जाएगा वन वन एट फाइव हो गया, तो ये कितना आ गया आपका जीरो जीरो सेवन जीरो। मतलब जो सी का जो दान आया है, सी का जो दान आया है, सी कितना दान कर रहा है सत्ताईस सौ रुपये दान कर रहा है। कितना दान कर रहा है सी, सत्ताईस सौ रुपये दान कर रहा है। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, आई कि नहीं। और सी अपने आप का कितना दान कर रहा है नाइन परसेंट दान कर रहा है। सी कितना दान कर रहा है अपने आप का नाइन परसेंट, मतलब सी का जो नाइन परसेंट है वो किसके बराबर है सत्ताईस सौ के बराबर है। किसके बराबर है सत्ताईस सौ के बराबर है। तो सी का हंड्रेड परसेंट किसके बराबर आ जाएगा, आप बोलोगे किसके बराबर आ जाएगा तीस हजार के बराबर आ जाएगा। किसके बराबर आ जाएगा तीस हजार के बराबर आएगा। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई ये बताओ।
ठीक है, अब देखो समझने की कोशिश करना है, आपको पीपीटी मिल जाएगी आराम से, टेंशन मत लेना, अब समझने की कोशिश करना, ठीक है। आपका जो ए है, बी है और सी है, उसकी बात करूं, ये कितना है आपका, इसकी इनकम कितनी two five nine zero zero, इसकी कितनी है two five nine zero zero, इसकी कितनी है आपकी इनकम तीस हज़ार, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, आपको क्या बोल रहा है कि ए और सी का कुल दान, ठीक है, ए और सी का कुल दान ए बी सी के कुल वेतन का कितना प्रतिशत है। मतलब आपको क्या निकालना है, ए का दान निकालना है, ये कितना प्रतिशत दान कर रहा है आपका, आठ परसेंट कर रहा है, और ये कितना कर रहा है आपका, नौ प्रतिशत कर रहा है दान, ठीक है। इन दोनों का दान, ठीक है, वो निकालना है, तो इसका आठ प्रतिशत निकालना है, इसका कितना निकालना है, नौ प्रतिशत, तो ये कितना हो गया, सत्ताईस सौ हो गया। ये कितना दान कर रहा है, सत्ताईस सौ। अभी आठ परसेंट निकालोगे तो कितना आ जाएगा आपका ये सेवेंटी टू, ठीक है, चालीस, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन, बत्तीस, और ये कितना हो जाएगा छः, और इसमें सत्ताईस सौ ऐड करोगे, दो जीरो ये आ गए, ये कितना आ गया आपका, और ये कितना आ गया तेरह, और ये कितना आ गया आपका, कुछ गलत कर दिया क्या मैंने, ठीक है। ए और सी का कुल दान, ए कितना कर रहा है आपका, आठ परसेंट ही तो कर रहा है, सही तो कर रहे हैं। ए और सी का कुल दान आठ परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा ये सेवेंटी टू और फोर्टी, ये कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन, सोलह, और ये कितना हो जाएगा बीस। हाँ ये गलती कर दी ना अपन ने, यहाँ पे कितना आएगा बीस, ठीक है। ये कितना आ जाएगा सात, ये कितना आ जाएगा चार, ठीक है। तो ये कितना है आपका ट्वेंटी, ये कितना है सेवन, और ठीक है, इन दोनों को ऐड करोगे, ये ए का दान कितना आया, ए का डोनेशन कितना है आपका two seven two zero seven two, और बी का दान कितना है आपका टू सेवन जीरो जीरो, इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना आ गया सात सात दो, और ये कितना आ गया आपका चार। तो मतलब A plus C, A plus C upon में कितना आएगा इनकी, ए प्लस ये कितना हो गया सी, अपॉन में कितना आएगा मेरे दोस्त आपका, अपॉन में कितना आएगा आपका इनकी इनकम, ये, ये और ये, तो ये कितना हो गया आपका एक, ठीक है, इतना आ गया। एन टू क्या करोगे, हंड्रेड करोगे, ठीक है। यहाँ पे ए प्लस सी की वैल्यू कितना है आपका four seven seven two, upon में कितना आ गया आपका eight one eight zero zero into कितना कर दोगे हंड्रेड कर दोगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, इसको इससे काट लेना और आंसर आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? फोर सेवन सेवन टू को आपको करना है, डिवाइड करना है एट वन एट से, ठीक है, और आपका आंसर आ जाएगा। दोबारा समझते हैं इस क्वेश्चन को क्या था। एक बंदा है ए, एक बंदा है बी, एक बंदा है सी, अपने वेतन का आठ परसेंट, सात परसेंट, नौ परसेंट भाग क्या करते हैं, एक ट्रस्ट में डोनेट करते हैं। ए और बी का वेतन क्या है, इक्वल है, सेम है, ठीक है, और उन दोनों के जो दान है उनका डिफरेंस कितना है, टू फिफ्टी नाइन रुपीज़ है। ए और बी का कुल दान सी के दान से कितना है, वन वन एट फाइव रुपये अधिक है।
तो ए और सी का कुल दान ए बी तथा सी के कुल वेतन का कितना प्रतिशत है, इतनी चीज़ समझ में आई। तो एक बंदा था ए, एक बंदा था बी, एक बंदा था सी। ये आठ परसेंट डोनेट कर रहा है, सात परसेंट डोनेट कर रहा है, ये नौ परसेंट डोनेट कर रहा है। इन दोनों की इनकम जो है इक्वल है। ये मतलब अपना अपनी इनकम का आठ परसेंट डोनेट कर रहा है, ये कितना कर रहा है, सात परसेंट डोनेट कर रहा है, ठीक है। तो दोनों मिलाकर कितना डोनेट कर रहे हैं, इन दोनों का डिफरेंस जो है डोनेशन का वो कितना है वन परसेंट, और इस वन परसेंट की वैल्यू कितनी गिवन है इतनी। तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी गिवन आ जाएगी, कितनी आ जाएगी सौ परसेंट की value two five nine zero zero आ जाएगी। इतनी बात समझ में आ गई थी। फिर ठीक है, ए की सैलरी कितनी आई two five nine zero zero, B की भी सेम है टू फाइव नाइन जीरो zero. फिर आपको क्या गिवन था, आपको गिवन था कि जो आपका ए प्लस बी का जो दान है, ठीक है, वो क्या है, सी के दान से कितना ज़्यादा है, वन वन एट फाइव रुपीज़ ज़्यादा है, ठीक है। तो आपने अगर इधर सी का दान निकाला, सी का दान कितना आया सत्ताईस सौ आया, मतलब नौ परसेंट की वैल्यू आई सत्ताईस सौ, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आई तीस हज़ार। तो मतलब सी की सैलरी कितनी आई तीस हज़ार आई। इतनी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। फिर अपन ने नॉर्मली निकाल लिया, ए का अपन ने आठ परसेंट निकाला कितना आया थाउजेंड सेवेंटी टू आया है, ठीक है। और सी का जब अपन ने निकाला नौ परसेंट तो कितना है सत्ताईस सौ आया। तो इन दोनों के दान को अपन ने क्या करा था, ऐड करा था। ए का दान कितना आया था टू जीरो सेवन टू आया था, और सी का दान कितना था सत्ताईस सौ था। तो इन दोनों को ऐड करा कितना हो गया सेवन टू, ये कितना हो गया आपका सेवन, ये कितना हो गया इतना, ठीक है। अपन ने इसको डिवाइड करा किससे, A plus B plus C की इनकम से डिवाइड करा। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना हो गया बीस हज़ार, ये कितना हो गया आपका चालीस हज़ार, ये कितना हो गया आपका सत्तर हज़ार हो गया, ये कितना है पाँच हज़ार, ये पाँच हज़ार, ये दस हज़ार ये हो गया, अस्सी हज़ार ये हो गया, नौ सौ ये, नौ सौ ये, अठारह सौ ये हो गया। तो यहाँ पे आपका कितना आया eight one eight zero zero into कितना आ गया आपका हंड्रेड आ गया था। इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अब देखो समझने की कोशिश करना, मैंने सिर्फ एक या दो क्वेश्चन छोड़े आपको करने के लिए, एक दो और एक आगे क्वेश्चन छोड़ा है जो कि सेम है, ठीक है। इनकम बेस्ड क्वेश्चन छोड़ा है एक, और एक आपका, अ, प्राइस इनटू कंजम्पशन वाला क्वेश्चन छोड़ा है, ठीक है। सब कुछ करवाया है मैंने आज, ठीक है। कम से कम सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन थे जो मैंने आपको कराए आज के लेक्चर में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करा करो, शेयर जरूर करा करो, उन बच्चों तक जरूर पहुँचाओ जिनको इसकी बहुत ज़्यादा नीड है, ठीक है। बहुत कुछ पढ़ा रहा हूँ, बहुत कुछ और बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूँ। इसकी पीपीटी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, Chiranjeevi Classes के नाम से टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जा करके आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, आपको पीपीटी मिल जाएगी, ठीक है। टेंशन मत लेना। परसेंटेज इस तरीके से अपन ने अभी तक निचोड़ परसेंटेज के दो पार्ट पढ़े, आज ये अपना तीसरा पार्ट है, कल अपना चौथा पाँचवा, ऐसे जितने पार्ट होंगे वो करेंगे, ठीक है। डेली मैं कोशिश करूंगा आज जैसे तीस क्वेश्चन करें तो अपन कल चालीस क्वेश्चन करेंगे, फिर पचास क्वेश्चन करेंगे और जल्दी से परसेंटेज को निपटा देंगे, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए have a nice day, bye, कल मिलते हैं।